हेलो दोस्तों, welcome back to PMF IAS environment video lecture series. आप सभी का इस एनवायरनमेंट की वीडियो लेक्चर सीरीज में स्वागत है। आप जानते हैं कि ये एनवायरनमेंट बुकलेट PMF IAS की जो है उसी के बेसिस पर हम लोगों ने डिजाइन करी है एक पूरी की पूरी video lecture series and the series is presented by me. मेरा नाम दोस्तों ऋषभ है। ये वीडियो 8 है पूरी एंटायर वीडियो लेक्चर सीरीज में, जिसमें हम लोग chapter 4 of the PMF IAS environment booklet को कवर करने वाले हैं, that is functions of ecosystem and this is second part. Table of contents में आप देख सकते हैं कि फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम के अंदर हम लोग बात करेंगे आज what is food chain, what is food web and what is ecological pyramids. इसको हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि कई सारे फंक्शंस हैं। आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने बात करी है इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या है, होम्योस्टेसिस क्या है, इन दोनों को हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। आज हम लोग एनर्जी फ्लो की बात करेंगे और अगली वीडियो में हम लोग कवर करेंगे न्यूट्रिएंट साइकिलिंग यानी कि बायोजियोकेमिकल साइकिल, जैसे कि नाइट्रोजन साइकिल क्या है, कार्बन साइकिल क्या है, फॉस्फोरस साइकिल क्या है, सल्फर साइकिल क्या है, वाटर साइकिल क्या है, इसको हम लोग कवर करेंगे अगली वीडियो में। आज के लिए हम लोग अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करेंगे सिर्फ energy flow, that is through the food chain, जैसे एनर्जी फ्लो होती है उस पे। चलिए इसको समझने से पहले सबसे पहले कुछ बेसिक टर्म्स को आप डिस्कस कर लीजिए, यानी कि अगर ये दो शब्दों का मतलब आप समझ जाते हो और बहुत अच्छे से समझ जाते हो तो पूरा का पूरा जो फूड चेन का प्रोसीजर है और पूरा का पूरा फूड वेब जो भी मैं आगे एनर्जी फ्लो में आपको पढ़ाऊंगा वो आपको बहुत क्लैरिटी से समझ में आ जाएगा। First word is trophic structure और दूसरा टर्म है ट्रॉफिक लेवल। इन दोनों को आपको समझना पड़ेगा। चलिए मैं एक बात बोलता हूं आपसे, आपको याद होगा हम लोगों ने पहले भी इस चेन को डिस्कस किया था, जहां पे जो अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी आप जानते हैं सनलाइट है, और सनलाइट से एनर्जीज को सबसे पहले कौन लेते हैं, प्लांट्स एंड ट्रीज, जिनको हम लोग आप जानते हैं ऑटोट्रॉप्स बोलते थे, यानी अपना खाना खुद से बना लेते थे ये। इसके बाद प्लांट्स एंड ट्रीज से अपनी एनर्जी को डिराइव करता है ग्रास हॉपर। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। ग्रास हॉपर जो था वो कौन कहलाया जाता था, प्राइमरी हर्बीवोर, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर। अगर आपको याद हो मैंने पिछली क्लासेस में आपको ये बहुत अच्छे से एक डिटेल में समझाया था। फिर फ्रॉग जो है वो अपनी एनर्जी को डायरेक्टली प्लांट से नहीं लेता है, बल्कि कहां से लेता है, ग्रास हॉपर से लेता है, इसलिए ये सेकंड ऑर्डर कंज्यूमर है या फिर प्राइमरी कार्निवोर कहलाया जाता है। फिर स्नेक अपनी एनर्जी को फ्रॉग से लेता है एंड सिमिलरली वल्चर। और जब वल्चर की डेथ हो जाती है, यानी कि टॉप कार्निवोर की जब डेथ हो जाती थी, तो फिर क्या होता था आप जानते हैं कि डीकम्पोजर्स आते थे, और डीकम्पोजर्स डेट्रिटिवोर्स कौन होते हैं हम लोग ये पहले से डिस्कस कर चुके हैं। स्कैवेंजर्स क्या होते हैं मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। एंड फाइनली डीकम्पोजर्स इसको वापस से एलिमेंटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं और प्लांट्स उसको वापस से यूज कर लेते हैं। ये पूरा का पूरा चक्र, एक पूरी की पूरी साइकिल है।
अब बात यहां पे क्या करी जा रही है कि जब मैं आपसे कहता हूं प्लांट्स जो हैं वो सबसे पहले सनलाइट से एनर्जी लेते हैं, फिर ग्रास हॉपर जो है वो जो है अपनी एनर्जी को प्लांट से लेता है। तो अगर आप एक चीज नोटिस कर पाओ, उस पूरी चेन को देखोगे तो आपको एक चीज देखने को मिलेगा, ये कुछ नहीं बल्कि एक ऐसी चेन है कौन किसको खाता है, यानी ये फीडिंग फूड रिलेशनशिप है। This is nothing but feeding food relationship. कौन किस जानवर को खा रहा है और कौन कहां से अपनी एनर्जीज को डिराइव कर रहा है। अब इस पूरे स्ट्रक्चर को अगर मैं एक शब्द बोलना चाहूं, यानी कि पूरे के पूरे सिस्टम को एक नाम देना चाहूं तो बोलो ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। ट्रॉफिक का मतलब क्या होता है? ट्रॉफी शब्द से निकला है ट्रॉफिक, जिसका मतलब होता है नरिशमेंट। नरिशमेंट मतलब कौन अपनी एनर्जी को कहां से ले रहा है। तो ये पूरा सनलाइट से लेके डिकम्पोजर्स वापस, ये पूरे स्ट्रक्चर को अगर एक शब्द देना हो तो क्या बोलो? ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। अच्छा, इस ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में कौन कौन सी पोजीशन पे है, जैसे कि प्लांट्स और ट्रीज ऑटोट्रॉप्स हैं, सबसे पहली पोजीशन पे तो यही आते हैं क्योंकि यहीं से एनर्जी फ्लो करती है, यही अपना खाना खुद बना पाते हैं। बाकी ये सारे तो आप जानते हैं क्या है, कंज्यूमर्स हैं, हेट्रोट्रॉप्स हैं, यही है जो ऑटोट्रॉप है। तो सबसे पहले ये आ गया, यानी कि ये एक पोजीशन ऑक्यूपाई कर रहा है इस पूरे सिस्टम के अंदर, इस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर। फिर ग्रास हॉपर की एक पोजीशन है, आप जानते हैं, इसको हम बोलते हैं फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर। तो ये फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर क्या है? फर्स्ट लेवल है, एक पोजीशन है इसकी। फ्रॉग सेकंड ऑर्डर कंज्यूमर है। ऐसी फाइनली जब मैं बोलता हूं कि फोर्थ ऑर्डर कंज्यूमर कौन है, वल्चर, तो ये इसकी एक पोजीशन है। स्नेक की पोजीशन थर्ड ऑर्डर पे है कंज्यूमर के लेवल पे। प्राइमरी प्रोड्यूसर कौन है? प्राइमरी प्रोड्यूसर्स कौन है? आपके प्लांट्स, तो इनकी पोजीशन है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स। फिर डीकम्पोजर्स, तो ये कौन सा जानवर किस पोजीशन पे आता है, इसको बोलते हैं ट्रॉफिक लेवल, यानी द पोजीशन और organism occupies in a food chain. इस चेन के अंदर कौन सा जानवर किस पोजीशन में आता है, और ट्रॉफिक स्ट्रक्चर यानी इस कंप्लीट सिस्टम को मैं ट्रॉफिक स्ट्रक्चर कह देता हूं। So ecosystem is defined as an organisation of biotic components based upon their feeding food relationship and how the energy flows. देखो इसी तरीके से एनर्जी फ्लो करती है ऊपर से, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ। तो अगर आप देखो plants, grasshopper, frog, snake, vulture, ये क्या है, एनर्जी भी यहीं से फ्लो करती हुई जा रही है इन जानवरों के बीच में। सो इसी पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। और इसके अंदर कौन सा ऑर्गेनिज्म किस लेवल पे खड़ा है उसको बोलते हैं ट्रॉफिक लेवल उस पर्टिकुलर जानवर का। तो देख सकते हैं आप इस फोटो में भी, इस इमेज के अंदर भी ट्रॉफिक लेवल है, सबसे नीचे प्लांट्स, फिर हर्बीवोर्स, फिर फर्स्ट लेवल, फिर सेकंड लेवल। तो ये मैं आपको पहले से बता चुका हूं। चलिए दोस्तों बात करते हैं एनर्जी फ्लो की, कि व्हाट इज एनर्जी और एनर्जी जो है वो इतनी जरूरी क्यों है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए। आप जानते हो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को अपने कई सारे बॉडीली फंक्शंस को परफॉर्म करना होता है। जब मैं बात करता हूं बॉडीली फंक्शंस की, इसका मतलब क्या है कि हर आदमी को, हर जानवर को यू नो मेटाबॉलिज्म के लिए, लिवर, किडनी, हार्ट, ब्रेन, बहुत सारे फंक्शंस हैं जो उनको परफॉर्म करने पड़ते हैं, उसके लिए एनर्जी की जरूरत है। सिमिलरली ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए अलग अलग लेवल पे अलग अलग तरीके की और मात्रा में एनर्जी की जरूरत पड़ती है in the form of glucose and ATP. आप जानते हो एटीपी के फॉर्म में हम लोग एनर्जी को यूज करते हैं। सो, याद रखिए ये जो मैक्सिमम एनर्जी है वो कैसे आती है, in the form of chemical energy, यानी इन दी केमिकल एनर्जी जो फूड के माध्यम से हम लोगों को मिलती है, that is the major source of energy for all the living organisms. Except अगर हम लोग बात करें ऑटोट्रॉप्स, ऑटोट्रॉप्स के लिए जो एनर्जी है वो कैसे मिल जाती है, उनको फूड के माध्यम से नहीं मिलती है बट सनलाइट के माध्यम से मिल जाती है। और बाकी सब तो फिर आप जानते हो कंज्यूमर्स हैं जो ऑटोट्रॉप्स पे ही डिपेंड रहते हैं। सो अल्टीमेटली ये जो एनर्जी है वो कैसे काम करती है, ये एनर्जी जो है वो ट्रांसमिट होती है डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स में, यानी कि जो ऑर्गेनिज्म जिस पोजीशन पे है उसके थ्रू एनर्जी होती हुई आगे बढ़ती जाती है अलोंग द फूड चेन। अब यहां पे क्या बोला जा रहा है, ये जो ट्रॉफिक लेवल के अंदर इंटरेक्शन होता है ये generally food chain, food web और इकोलॉजिकल पिरामिड्स के थ्रू होता है। तो आज इन तीनों कंसेप्ट्स को हम लोगों को जानना है। इन सिंपल वर्ड्स आप ये समझ लीजिए, ये जो एनर्जी है ये ट्रांसफर होती है एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में, और जिस तरीके से ये ट्रांसफर होती है उसको डिफाइन करने के लिए, उसको समझने के लिए हमें तीन कंसेप्ट्स की आवश्यकता है। एक है फूड चेन, एक है फूड वेब और एक है इकोलॉजिकल पिरामिड। इन तीनों की मदद से हम ये समझ पाते हैं कि एनर्जी कैसे आगे बढ़ती चली जाती है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल परफॉर्म करती है पूरे के पूरे इकोसिस्टम के अंदर, बैलेंस क्रिएट करती है। सो, एनर्जी जो है ये दो लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को फॉलो करती हुई निकलती है। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट लॉ जो थर्मोडायनेमिक्स का है वो क्या बताता है, आपने कई बार सुना होगा ये लॉ कि energy can neither be created nor be destroyed, it can only change from one form to another. यानी कि एनर्जी को आप मार नहीं सकते, आप इसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, आप उसे पैदा नहीं कर सकते, बस वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म की तरफ चेंज होती हुई चली जाती है। और सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स भी इसमें रोल प्ले करता है, दैट सेज कि जैसे जैसे एनर्जी ट्रांसफर होती है from one substance to another substance तो एनर्जी लॉस होती चली जाती है, यानी कि सेम मात्रा में कभी भी एनर्जी ट्रांसफर नहीं होती है। बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट ये दो लॉज हैं। अगर आप ये दो लॉज समझ पाते हैं तभी आगे को जब मैं आपको बताऊंगा कि एनर्जी जो है पिरामिड ऑफ एनर्जी में क्यों यूनिडायरेक्शनल है और क्यों पिरामिड ऑफ एनर्जी के अंदर एक लॉस होता हुआ दिखता है आपको, तो ये कहानी आपको तब समझ में आएगी जब लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो याद रखिएगा, एनर्जी को मारा नहीं जा सकता, एनर्जी को पैदा नहीं किया जा सकता। जब कभी भी एनर्जी एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस के अंदर ट्रांसफर होगी, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर होगी, तो एनर्जी हमेशा लॉस हो जाती है, यानी कि कुछ एनर्जी हमेशा लूज कर जाती है, वेस्ट हो जाती है in the process of transfer. अब बात करते हैं, आप जानते हैं प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, सनलाइट। सनलाइट से सारी एनर्जी आती है, प्लांट्स लेते हैं। बट सनलाइट से जो एनर्जी आती है, मान लीजिए वो 100% सनलाइट से एनर्जी अर्थ की तरफ आती है, हम उसको 100% मान के चलते हैं। उस 100% में से only 50% of the sun's effective radiation that can be used by the plants for photosynthesis होता है। मेरे कहने का मतलब है अगर 100% सनलाइट अर्थ में एंटर करती है तो सिर्फ मात्र 50% ही ऐसी सनलाइट होती है जो एक्चुअल में फोटोसिंथेसिस में मदद कर पाती है। और वो सनलाइट का डायमेंशन, वो सनलाइट का एरिया और वो सनलाइट का पर्टिकुलर वेवलेंथ जो होती है, जो एक्चुअल में फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल हो पाती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इफेक्टिव रेडिएशन। इफेक्टिव रेडिएशन का मतलब क्या होता है? वो सनलाइट जो एक्चुअल में इस्तेमाल किया जा सकता है फोटोसिंथेसिस में, प्रोसेस में। और उसी को हम लोग एक और टर्म से यूज करते हैं जिसको बोलते हैं फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन। इसका मतलब क्या है? इस एंटायर सनलाइट के अंदर सिर्फ 50% सनलाइट वाला एरिया होता है जो PAR होता है, यानी कि प्लांट्स उसकी आ, मदद से फोटोसिंथेसिस पॉसिबल कर सकते हैं। कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, that is not what I am saying. I am saying कि टोटल सनलाइट का एक प्रोपोर्शन जो एक्चुअल में इस्तेमाल करने के योग्य आ सकता है, आ सकता है, आया है कि नहीं आया है वो अलग बात है, बट आने की क्षमता रखता है, उसे हम बोलते हैं फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन, PAR के नाम से जानते हैं। और याद रखने का, इस फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन का भी मात्र 2 से 10% ही होता है जो एक्चुअल में प्लांट्स इस्तेमाल करते हैं फोटोसिंथेसिस में। यानी अगर मैं आपसे बोलूं पूरी सनलाइट का कुल मिला मुलू के 2 से 10% ही है जो एक्चुअल में फोटोसिंथेसिस में एक्चुअली यूज्ड होता है। कर कितना सकते हैं? 50% कर सकते हैं। 50% तो कर भी नहीं सकते क्योंकि PAR ही जो होता है वो 40 से 50% के करीब होता है और 2 से 10% जो है वो एक्चुअल में इस्तेमाल करने के यूज में आ जाता है फोटोसिंथेसिस में। तो अगर आप सोच पाओ, टोटल सनलाइट से जो भी एनर्जीज आ रही है उसका सिर्फ 2 या 10% प्लांट्स इस्तेमाल करते हैं एंड वो ही फोटोसिंथेसिस के माध्यम से फूड बन पाता है और वो ही आगे you know channelise हो पाता है फूड चेन की पूरे के पूरे ट्रॉफिक लेवल्स में, डिफरेंट ट्रॉफिक पोजीशंस पे एंड अल्टीमेटली पूरे ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है PAR, आपको याद रखना है। अब बात करते हैं फूड चेन की। देखिए बहुत टाइम से हम बार बार बोले जा रहे हैं कि what is food chain, what is not food chain. तो अब इसको समझ लीजिए फूड चेन क्या होता है। Food chain is a linear network of links in a food web. अभी हम फूड वेब को भी डिस्कस करेंगे और क्लियर हो जाएगा, बट एक चीज याद रखिए जो अभी मैंने आपको बताया कि भाई देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल सबसे नीचे ग्रासेस, ग्रासेस से अपनी एनर्जी को लेते हैं ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर पे फीड करते हैं आप फ्रॉग, फ्रॉग पे करता है स्नेक, स्नेक पे करता है ईगल। ये क्या है? एक सिंगल लीनियर चेन है, यानी कि एक जानवर एक ही को खा रहा है, फीडिंग फूड रिलेशनशिप एक ही से शो हो रहा है, तो इसको बोलो लीनियर।
लीनियर मतलब होता है सिंगल, एक सीधी रेखा। तो ये लीनियर जो है पर्टिकुलरली इसको बोला जाता है फूड चेन। फूड चेन कुछ नहीं बल्कि कौन किसको खाता है उसी का रिलेशनशिप है, उसी ट्रॉफिक स्ट्रक्चर की बात हो रही है, बट एक जानवर एक ही को खाता है, उसी से अपनी एनर्जी को लेता है, उसी को हम फूड चेन कहते हैं। And it starts with the producers and end में कौन आता है आप जानते हैं, टॉप कार्निवोर्स। फूड चेन भी दो तरीके की होती है, एक होती है ग्रेजिंग फूड चेन, एक होती है डेट्रिटस फूड चेन। अब बात करते हैं सबसे पहले ग्रेजिंग फूड चेन की। देखिए फूड चेन का मतलब तो आप जानते हैं कि जानवर एक दूसरे जानवर को खा रहा है, फीडिंग फूड रिलेशनशिप है। अगर यही फीडिंग फूड रिलेशनशिप की शुरुआत जो है वो प्रोड्यूसर्स से होती है, यानी कि जैसे देखिए यहाँ पे सबसे पहले कौन है प्रोड्यूसर, फिर प्रोड्यूसर के बाद कौन आए प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्शरी कंज्यूमर, फिर क्वार्टनरी कंज्यूमर, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर, ये है सेकंड ऑर्डर, ये है थर्ड ऑर्डर, ये है फोर्थ ऑर्डर कंज्यूमर। तो आप जानते हैं ये बात कि अगर सबसे पहले एनर्जी की शुरुआत जो है वो कहां से हो रही है, प्रोड्यूसर्स से हो रही है, यानी कि प्रोड्यूसर्स कहां से एनर्जी को लेते हैं, सनलाइट से एनर्जी को ले रहे हैं। फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन में से कुछ हिस्सा ही जो एक्चुअल में यूज हो रहा है उससे फूड कन्वर्ट हो रहा है, और वो जो फूड है वो कहां पे जा रहा है, कैटरपिलर के पास जा रहा है, यानी कि कैटरपिलर अपनी एनर्जी को कहां से ले रहा है, ऑटोट्रॉप से ले रहा है, प्रोड्यूसर से ले रहा है, उसको बोलो ग्रेजिंग। ग्रेजिंग का मतलब क्या है, जहां पे lowest trophic energy level is occupied और acquired from organisms that are involved in photosynthesis, यानी कि जो फूड एनर्जी की शुरुआत हो रही है, जो चेन की शुरुआत हो रही है, उसमें सबसे नीचे के पायदान में अगर ऑटोट्रॉप्स आते हैं, प्रोड्यूसर्स आते हैं, और वहां से एनर्जी आगे बढ़ रही है फूड चेन के माध्यम से, तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे फूड चेन ग्रेजिंग वाली है ये, याद रखना। और ये प्राइमरी सोर्स होता है एनर्जी फ्लो का इकोसिस्टम के अंदर, ऐसे ही काम करता है। बट एक और तरीके की फूड चेन होती है जिसको हम लोग बोलते हैं डेट्रिटस फूड चेन। अब ये क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, डेट्रिटस का मतलब होता है डेड पार्टिकुलेट ऑर्गेनिक मटेरियल, यानी कि मरे हुए जानवर और मरी हुई चीजें, ऑर्गेनिक मटेरियल। यहां से जब एनर्जी फीड होना स्टार्ट होगा तो बोलो फूड चेन डेट्रिटस, यानी कि बॉडीज और fragments of bodies, dead organisms, faecal material, ये जनरली क्या होता है, इस पे डिकम्पोजिशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है और वापस से जब ये ह्यूमस बन जाता है, रीमिनरलाइज हो जाता है। यही पूरा का पूरा प्रोसीजर था डेट्रिटिवोर्स का, डिकम्पोजर्स का, स्केवेंजर्स का, हम लोगों ने बात करी थी। तो डेट्रिटस क्या होता है, एक तरीके का कुछ नहीं बल्कि वो हिस्सा जहां पे जानवर जो है मर चुका है। अब उस मरे हुए जानवर से अगर एनर्जी कोई ले रहा है तो बोलो फूड चेन डेट्रिटस। अब इसमें भी दो तरीके के आते हैं, एक टेरेस्ट्रियल में होता है, एक एक्वेटिक में होता है। टेरेस्ट्रियल में जनरली जो डेट्रिटस है वो सॉइल के ऑर्गेनिक मैटर के फॉर्म में मिलता है। आप जानते हो ऑर्गेनिक मैटर यानी कि पड़ा हुआ मिलता है मैटर, जैसे कोई जानवर है वो मर गया, उसकी डेड बॉडी सॉइल के अंदर है, <clears throat> सॉइल के ऊपर है, तो उस पर कीड़े लग गए, उस पर डिकम्पोजर्स लग गए, तो जनरली टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में ऐसे मिलता है। बट एक शब्द है जिसको बोलते हैं मरीन स्नो। मरीन स्नो क्या होता है? मरीन स्नो आप इस वाली इमेज में देख सकते हो, ये मरीन स्नो की इमेज है। ये जनरली एक्वेटिक इकोसिस्टम में डेट्रिटस फूड चेन इस तरीके से काम करती है। कैसे? आप देखोगे जनरली जो होता है फाइटोप्लैंक्टन्स, जो हम लोगों ने बात करी थी, सरफेस पे तैरते हैं, जू प्लैंक्टन्स, छोटे छोटे कीड़े, है ना, ये सब पानी की ऊपर सतह के आसपास रहते हैं और जब ये मर जाते हैं तो जनरली होता क्या है, ऊपर से नीचे की तरफ गिर जाते हैं, यानी कि सी फ्लोर की तरफ चले जाते हैं। आप देखिए बहुत सारा बायोलॉजिकल डेब्री जो होता है वो ओरिजिनेट होता है टॉप लेयर से और फिर वो शिफ्ट हो जाता है सी फ्लोर की तरफ। सी फ्लोर की तरफ जब वो शिफ्ट हो रहा होता है नीचे की तरफ, तो ऊपर से आता हुआ वो जो डेट्रिटस या आप वो बायोलॉजिकल डेब्री देखोगे तो ऐसा लगता है कि स्नो गिर रही है, इसलिए इसको मरीन स्नो का कंसेप्ट भी बोला जाता है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि मरीन स्नो टाइप सा हो रहा है, यानी कि बरसात में या एक्वेटिक इकोसिस्टम में मतलब स्नो गिर रही है, बट ऐसा स्नो नहीं है, डेब्री है, ये कूड़ा है और इसी पे डेट्रिटस फीड करते हैं। तो याद रखना जब मैं बात करता हूं डेट्रिटस फूड चेन की, फूड चेन के दो, ग्रेजिंग और डेट्रिटस। तो डेट्रिटस में क्या होता है, ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो मरी हुई चीज से स्टार्ट होता है। यानी कि अगर मैं आपको दोबारा से बताऊं, देखिए प्लांट्स, प्लांट्स पे कौन आए, ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर से एनर्जी किसने ली, फ्रॉग, फ्रॉग से एनर्जी स्नेक, स्नेक से गया वल्चर। अब वल्चर की डेथ हो गई मान लीजिए, इस वल्चर की डेथ के बाद डिकम्पोजिशन का प्रोसेस स्टार्ट हो रहा था ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में, आप जानते हैं। ये भी तो एक एनर्जी का माध्यम है, यानी कि यहां से भी तो कोई अपना खाना पीना निकाल रहा है। देखो फूड चेन क्या है, कौन किसको खाता है, है ना, फीडिंग फूड रिलेशनशिप। तो अगर प्रोड्यूसर से एनर्जी ट्रांसफर हो रही है तो ग्रेजिंग, बट अगर मरी हुई चीजों से डिकम्पोजर्स को एनर्जी मिल रही है या फिर वहां पे डेट्रिटिवोर्स को एनर्जी मिल रही है, तो ये भी तो एनर्जी है, ये भी तो एक फूड चेन है। और यहां से शुरुआत हुई फूड चेन को क्या बोलते हैं, डेट्रिटस फूड चेन। देखिए जैसे पत्तियां गिर गई, पत्तियों पे लगा वुड लाउस, वुड लाउस को खाया किसी ब्लैक बर्ड ने, तो आप देखिए यहां से भी एनर्जी ट्रांसफर ही हो रही है आगे की तरफ। बट ये जो एनर्जी ट्रांसफर हो रही है ये कहां से हो रही है, मरी हुई चीज से शुरुआत हो रही है, जबकि ग्रेजिंग में प्रोड्यूसर से शुरुआत होती है। यही एक बेसिक डिफरेंस है दोनों के बीच। एक क्वेश्चन कई बार आपसे पूछा जा सकता है और अलग अलग एग्जाम से पूछा भी गया है कि एक्वेटिक इकोसिस्टम और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में मेरे को बताओ ग्रेजिंग ज्यादा चलता है या फिर डेट्रिटस। यानी कि जैसे अगर मैं आपसे पूछूं टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, अब आप लोगों के हिसाब से टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में कौन सी चीज ज्यादा चलती है, यानी कि एनर्जी का जो सोर्स है वो ग्रेजिंग से ज्यादा आता है या फिर वो एनर्जी का सोर्स जो है वो डेट्रिटस से ज्यादा आता है, आप बताइए। तो याद रखना ग्रेजिंग फूड चेन जो है वो मेजर कंपोनेंट है, कहां पर हमें लगता है टेरेस्ट्रियल में होगा, नहीं एक्वेटिक में है। दोबारा से सुनिए, मैं आपसे अगर एक सवाल पूछूं कि पेड़ ज्यादा कहाँ है, तो जनरली आपका क्वेश्चन हमेशा से ही आएगा कि सर पेड़ जो है वो ज्यादा हम लोगों को लैंड पे देखने को मिल सकता है कि हाँ भाई पेड़ की जो जनसंख्या है वो ज्यादा यहाँ है, तो ग्रेजिंग फूड चेन वहां से चलना चाहिए। नहीं, बल्कि ग्रेजिंग फूड चेन एक्चुअल में एक्वेटिक इकोसिस्टम में ज्यादा चलता है, याद रखना, रादर देन टेरेस्ट्रियल। क्यों? इसके पीछे का रीजन ये है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में पेड़ बहुत हैं तो वहां पे गिरने वाली पत्तियां पतझड़ होने के बाद जो ऑर्गेनिक मैटर है वो बहुत ज्यादा प्रेजेंट है, इसलिए डेट्रिटस फूड चेन ज्यादा लंबी चलती है और ज्यादा अच्छी तरीके से रोल परफॉर्म करती है टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में। सो, अगर आपसे पूछे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में major source of energy, I am not saying completely detritus होता है, major source of energy detritus food chain से है, एंड एक्वेटिक इकोसिस्टम के अंदर major source of energy grazing है। डेट्रिटस भी होता है बट कम होता है, किससे? ग्रेजिंग से, और यहां पे डेट्रिटस ज्यादा होता है ग्रेजिंग से। ये बात याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है कभी भी। चलिए तो एक बार डिस्कस कर लेते हैं grazing versus detritus food chain. Grazing food chain को आप देखिए, in this food chain energy is derived from the sun, यानी प्रोड्यूसर सबसे पहले होता है, और यहां पे ऑर्गेनिक मैटर डेट्रिटस जनरेट करता है फूड चेन की माध्यम को, यानी कि फूड चेन की शुरुआत जो होती है वो मरे हुए जानवरों से होती है। It begins with producers, it begins with dead bodies of animals and fallen leaves. अच्छा, एक बात याद रखिएगा, ऐसा माना जाता है जनरली आप देखेंगे ग्रेजिंग फूड चेन जो होती है वो काफी लंबी होती है, यानी कि ग्रेजिंग फूड चेन में करीबन करीबन एक दो तीन चार पांच और मैक्सिमम छह ट्रॉफिक लेवल्स तक हो जाते हैं। But on the other end detritus food chain जो होती है वो कंपैरेटिवली छोटी होती है, किसके कंपैरिजन में? फूड चेन जो ग्रेजिंग वाली है। अब इसके पीछे का रीजन क्या है? देखिए, कोई भी मरी हुई चीज है, जैसे फॉर एग्जांपल वल्चर मर गई, वल्चर के ऊपर कौन लगे? डेट्रिटिवोर्स, क्योंकि आप जानते हो वो छोटे मोटे कीड़े, अर्थवॉर्म वर्थवॉर्म, और अर्थवॉर्म को कौन खा गया? अर्थवॉर्म को खा गई मान लीजिए कोई ईगल, तो ये फूड चेन यहीं खत्म हो गई, डेट्रिटस फूड चेन यहीं एंड हो गई। आप समझ पा रहे हो क्यों? दो या तीन ट्रॉफिक लेवल्स तक होती है। बट अगर ऑन the other end मैं आपसे बोलूं ग्रेजिंग फूड चेन, तो ग्रेजिंग फूड चेन देखिए प्रोड्यूसर्स, फिर प्रोड्यूसर में मान लीजिए ट्रीज, और उसके बाद ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर से फ्रॉग, फ्रॉग से स्नेक, स्नेक से वल्चर, और अगर आप इनमें भी देखें तो करीबन करीबन पांच ट्रॉफिक लेवल्स तक सिस्टम जा रहा है। So the whole point is food chain लंबी होती है ग्रेजिंग की अगर कंपैरिजन में आ जाए, डेट्रिटस की छोटी होती है। चलिए बात करते हैं what is food web. Food web का कंसेप्ट क्या कहता है? फूड चेन तो समझ में आ गया, लीनियर लिंक है, यानी कि एक को एक ही जानवर खा रहा है। बट जब मैं फूड वेब की बात करता हूं तो यहीं पे मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि मुझे एक बात बताओ, ग्रास से एनर्जी ली ग्रास हॉपर ने, ग्रास हॉपर से एनर्जी ली, मान लीजिए हम लोगों ने बात करा था फ्रॉग ने, फ्रॉग से एनर्जी ली किसने? स्नेक ने, स्नेक से एनर्जी ली हॉक ने या ईगल ने। ये एक लीनियर लिंक है। बट अगर क्या हो इस पूरे प्रोसेस के अंदर बीच में से ग्रास हॉपर गायब हो जाए, ग्रास हॉपर ही गायब हो गया तो मुझे एक बात बताओ, स्नेक अपनी एनर्जी को कहां से लेगा? क्यों? क्योंकि अब ग्रास हॉपर तो है ही नहीं, फ्रॉग गायब हो जाए तो कहां से एनर्जी आएगी? तो आप जानते हो स्नेक के पास एक ही रास्ता नहीं है एनर्जी को लेने का, माउस से ले सकता है। तो मेरा पॉइंट ये है, कहने का, आपको समझाने का प्रयास मैं ये कर रहा हूं कि अगर आप टॉप लेवल कार्निवोर की तरफ से देखोगे तो ये और इजीली क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए रैबिट एक्सटिंक्ट हो गए, रैबिट एकदम विलुप्त हो गए, तो क्या हॉक को खाना नहीं मिलेगा, एनर्जी नहीं मिलेगी? मिल जाएगी, स्नेक से खा लेगा। अच्छा मान लीजिए स्नेक भी एक्सटिंक्ट हो गए तो लिजर्ड से खा लेगा, फ्रॉग को खा लेगा, चूहों को खा लेगा डायरेक्टली, ग्रास हॉपर को खा लेगा डायरेक्टली। यानी कि फूड चेन एक लीनियर नेटवर्क होता है, जबकि food web multiple food chains एक साथ कनेक्टेड हो जाएं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फूड वेब। यानी interconnection and interlinkages of food chain को एक जानवर को मल्टीपल जानवर खाते हैं और मल्टीपल जानवर मल्टीपल जगहों से अपनी एनर्जीज को ले सकते हैं। एंड इसी का एक दूसरा नाम है कंज्यूमर रिसोर्स सिस्टम। याद रखिएगा, जैसे मरीन फूड वेब देखिए आप, मरीन फूड वेब में आप देखिए तो ये रहे डायटॉम्स, फिर डायटॉम्स के बाद conchs, fish larvae, herrings, tuna, apex predators. But यहाँ पे देखिए डीनोफ्लैगेलेट्स, कॉपीपॉड्स, कॉपीपॉड्स अगर आप नोटिस करें तो ये कौन है, हेट्रीट्रॉप्स, यानी कि दे आर कंज्यूमर्स, कॉपीपॉड्स। फिर एंकोवी, स्क्विड, शार्क, ये भी एक सिस्टम है। बट आप देखिए ये इसको भी खा सकता है, ये इसको भी खा सकती है, ठीक है, ये इसको भी खा रहा है। ये मल्टीपल लिंकेजेस जो हैं इसी का नाम फूड वेब कहलाया जाता है। तो फूड वेब क्या है? ऑल द पॉसिबल पाथवेज, यानी कि एक सिंपल पाथवे नहीं है कि प्लांट से ग्रास हॉपर ही को मिलेगा, ग्रास हॉपर से फ्रॉग को मिलेगा, फ्रॉग को स्नेक, स्नेक से ईगल, नहीं, यही यही अगर सिर्फ बात करो तो फूड चेन। बट ऐसा है कि प्लांट्स को तो डियर भी खाते हैं, प्लांट्स को तो एलिफेंट्स भी खाते हैं, करेक्ट। सिर्फ ग्रास हॉपर तो खाता नहीं है, रैबिट भी खाते हैं। इसी रैबिट को फ्रॉग भी खा सकता है, बट यही रैबिट जो है डायरेक्टली ईगल को भी खा, मतलब ईगल भी खा सकती है, स्नेक भी रैबिट को खा सकते हैं, डियर जो है लायन, लायन जो है वो रैबिट को भी खा सकता है, है ना, ग्रास हॉपर, फ्रॉग, कहीं से भी, मतलब मल्टीपल लिंकेजेस, इसी का नाम फूड वेब है। So all the possible pathways दिखाता है। अब बात यह है कि इसकी इज्जत क्यों है, क्यों फूड वेब जरूरी होना चाहिए? फूड वेब इसलिए जरूरी होना चाहिए बिकॉज अगर एक जानवर विलुप्त भी हो जाए बीच में से तो ऐसा नहीं होगा, पूरा का पूरा इकोसिस्टम की जो व्यवस्था है वो चरमरा जाएगी। सो, यानी कि अगर इंटरमीडिएट फूड चेन में से कोई व्यक्ति गायब हो जाता है, कोई ऑर्गेनिज्म गायब हो जाता है, तब भी फूड वेब पे असर नहीं पड़ पाता है, यानी कि एनर्जीज ट्रांसफर हो जाती हैं। सो, अगर मान लीजिए डियर खत्म हो गए और लायन सिर्फ डियर पे ही शिकार करते हैं और डियर एक्सटिंक्ट हो गए, तो फिर तो मौत आ जाएगी, यानी कि फिर सारे लायन मर जाएंगे। बट ऐसा नहीं है, लायन जो है दूसरे जानवरों को भी खा लेते हैं। सो मल्टीपल जानवर को खाने का नाम जो है वो पर्टिकुलरली उसको बोलते हैं हम लोग फूड वेब।
इवन मैं आपको एक चीज और बताता हूं आज, मे बी आपको शॉकिंग लगेगा ये, बट ये बिल्कुल फैक्ट है और आप जाके चेक भी कर सकते हैं, पढ़िएगा इसके बारे में। हर्बीवोर्स कौन होते हैं? हर्बीवोर्स वो होते हैं जो आप जानते हैं कि ये अपनी एनर्जीज को कहां से लेते हैं? प्लांट से, करेक्ट, ट्रीज से, यानी हरी पत्तियों पे जिंदा रहते हैं, ऑटोट्रॉप्स खाते हैं। बट आपको पता है there are lot of herbivores जो कार्निवोर्स भी हैं। मेरे कहने का मतलब है जैसे गाय है, जैसे नॉर्मली आप डियर देखो, ये सांप भी खा लेते हैं कई बार, खरगोश जो है ये भी सांप खा लेता है कई बार, और फूड चेन का जो पूरा का पूरा प्रोसीजर है उसी को बिगड़ा नहीं, ऐसा नहीं है। हर्बीवोर्स भी कई बार अलग-अलग तरीके के जानवर को खा लेते हैं। क्यों? क्योंकि इसके कई सारे रीजन है। मान लीजिए स्टार्वेशन हो रहा है, उनको भूख बहुत लग रही है और कोई उनके पास चारा नहीं है, पत्तियां नहीं मिल रही हैं, है ना, बहुत ज्यादा ड्रॉट पड़ गया है, तो फिर वो जानवरों को ही खा लेते हैं। दूसरा क्या होता है, कई बार ऐसा होता है कि उनको ना calcium, magnesium, you know deficiencies हो जाती है न्यूट्रिएंट्स की, तो वो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज को पूरा करने के लिए जानवरों को बीच बीच में खा लेते हैं, यानी हर्बीवोर्स भी खा लेते हैं। So the whole point is, ये इतना पॉसिबिलिटी क्यों है? ताकि इस इकोसिस्टम में बैलेंस मेंटेन रहे, एक स्ट्रक्चर मेंटेन रहे, ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में कभी प्रॉब्लम ना आए और एनर्जी जो है वो फ्लो करती रहे। सो याद रखिएगा, food web provides more than one alternative of food. एक थाली में कई सारे आपके पकवान रखे हैं, आप कुछ भी खा सकते हैं। सिर्फ थाली में एक ही पकवान रखा और वो पकवान ही गायब हो गया तो आप कुछ नहीं खा पाएंगे। यही बहुत इंपॉर्टेंट नियम है। क्यों? क्योंकि it increases the chance of survival. अगर वो हर्बीवोर नहीं खाएगा, पत्तियां नहीं मिली तो मर जाएगा। तो ये अडेप्टेशन का माध्यम है कि वो खा लेते हैं कई बार। ऐसे ही आप देखेंगे जानवर जो है दूसरे जानवरों को खा लेते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल और देता हूं, आप लोगों ने सुना होगा टाइगर, आपने सुना होगा ना, टाइगर ने एक छोटे बच्चे को खा लिया, ह्यूमन को खा लिया। बट मैं आपको आज एक बात बताता हूँ, एक्चुअल में टाइगर का मेन्यू खोलो आप, है ना, टाइगर का मेन्यू कि भाई क्या खाते हैं आप, तो टाइगर के मेन्यू में ह्यूमंस दूर दूर तक नहीं है। दूर दूर तक टाइगर्स के मेन्यू में ह्यूमन आपको नहीं मिलेगा, यानी कि इंसानों के मतलब वो नेचुरली वो खाते नहीं है इंसान। फिर आप बोलोगे ऐसा क्यों होता है कि टाइगर जो है अटैक करते हैं, लेपर्ड जो है अटैक करते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, नरभक्षी टाइगर वो ही बन पाते हैं जो खाने की व्यवस्था अरेंज नहीं कर पाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं, जिनको पता है कि इजीली प्रे जो है वो इंसान है, उसको खा लो। नहीं तो अगर आप देखोगे उसका सबसे फेवरेट डिलीशियस एकदम चिकन टिक्का है वो कौन सा है? डियर। सबसे मस्त लगता है उसको, वो डियर खाता है। पर कभी भी इंसान को नहीं खाएगा। अगर इंसान को खाता तो आप कभी भी नोटिस कर लेना, जो आपकी जंगल सफारी करते हो आप, वो जो पूरी वैन होती है, जो जीप होती है, वो खुली होती है। क्यों खुली होती है? क्यों नहीं उसको बंद करके ले जाते? क्योंकि टाइगर्स को अगर आप लेके भी जा रहे हो, they will never attack you. Tigers जो हैं कभी तो पहली बात अटैक करते ही नहीं है। टाइगर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं? चार्ज करते हैं। फर्क है अटैक और चार्ज में। Tigers never attack, tigers always charge. और वो दो ही तीन कंडीशन होती है जब टाइगर आप पे चार्ज करता है। एक तो ये जब उसको खाना की अवेलेबिलिटी नहीं होती और चांस ऑफ सर्वाइवल उसका, मतलब सर्वाइवल पे बात आ जाए तो जिंदा रहने के लिए फिर वो इंसान को भी खा लेता है। दूसरा ये होता है कि मान लीजिए टाइगर है, टाइग्रेस है और उसके बच्चे भी हैं वहां पे, ठीक है, उसके स्मॉल बेबीज भी वहीं पे हैं और आप उसके पास से निकल रहे हो, तो कई बार उसको ऐसा डर लगता है कि आप शायद बच्चे को पकड़ने आ रहे हो, बच्चे को मारने आ रहे हो, तो वो फिर चार्ज कर देती है, आप पे अटैक कर देती है। और तीसरा तरीका जो पर्टिकुलरली होता है जब टाइगर आप पे चार्ज करता है वो कब होता है, अगर मान लीजिए जंगल में टाइगर जंगल की तरफ एंटर कर रहा है, अंदर घुस रहा है, और जब वो अंदर घुस रहा है आपका और उसका आई कॉन्टैक्ट हो गया और आपने देख लिया उसे, उसने आपको देख लिया कि आप उसको देख रहे हो कि वो किस तरफ जा रहा है, तो देर आर टाइम जब वो चार्ज कर देते हैं, मेटिंग टाइम पीरियड में चार्ज कर देते हैं, नहीं तो कभी भी टाइगर आप पे अटैक नहीं करेगा। हाँ, बट हम उनके एरियाज को फ्रेगमेंट कर रहे हैं, हम देखेंगे बायोडाइवर्सिटी जब अगला चैप्टर आएगा टाइगर कंजर्वेशन के ऊपर बात करेंगे, तो हम क्या कर रहे हैं, उनके एरियाज को खत्म कर रहे हैं, तो फिर खाने पीने के लालच में वो कई बार अटैक कर देते हैं। बट ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि सर्वाइवल इंश्योर होता है फूड वेब से, जो फूड वेब ना होता तो सर्वाइवल भी इंश्योर नहीं हो पाता। चलिए अब बात करते हैं फाइनल इकोलॉजिकल पिरामिड की। What is ecological pyramid? Ecological pyramid के सबसे पहले तो याद रखना कई सारे नाम हैं, जैसे एक है ट्रॉफिक पिरामिड, एक है एल्टोनियन पिरामिड। इसको एल्टोनियन ग्राफ, एल्टोनियन पिरामिड क्यों बोलते हैं? Because the concept of ecological pyramid was given by British zoologist, ecologist Charles Elton. ये चार्ल्स एल्टन भाई साहब जो हैं इनके द्वारा कंसेप्ट दिया गया था, इसलिए इसको एल्टोनियन पिरामिड के नाम से भी जानते हैं। एनर्जी पिरामिड भी कह सकते हो, फूड पिरामिड भी कह सकते हो, कई सारे नाम हैं इसके, याद रखिएगा। क्या है देखो, अभी तुम्हें याद होगा मैंने एक चीज बताई थी ट्रॉफिक लेवल, और एक चीज थी ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। इस ट्रॉफिक लेवल का मतलब क्या था कि कौन सा जानवर फीडिंग फूड रिलेशनशिप में वो पोजीशन ऑक्यूपाई करता है, और ट्रॉफिक स्ट्रक्चर क्या था, वो entire food chain, food web एक साथ क्लब्ड टुगेदर, वो था ट्रॉफिक स्ट्रक्चर। अब मैं अगर आपको बोलूं इसी फूड चेन, इसी ट्रॉफिक लेवल को ग्राफिकली मुझे रिप्रेजेंट करना है, ग्राफिकली यानी दिखाना है मुझे, ग्राफिकली डायग्राम बना के डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करना है, उसी का नाम इकोलॉजिकल पिरामिड्स है। So it is nothing but the graphical representation design to depict the number of individuals, energy levels, biomass at different trophic levels of an ecosystem. Ecological pyramid, अब आप पिरामिड जानते हो, पिरामिड जो मम्मी बात है ना, दा मम्मी मूवी आई थी पिरामिड्स, तो गाजा पिरामिड। पिरामिड क्या होता है? पिरामिड ऐसा होता है, इस शेप का जो होता है उसे हम पिरामिड कहते हैं, करेक्ट। तो सबसे नीचे पिरामिड में, चाहे देखो पिरामिड दो तरीके के बनेंगे, याद रखना। सबसे पहले अभी मैं आपको आगे और दिखाऊंगा। पिरामिड एक तो बनेगा इस तरीके का, यानी ये होता है इन्वर्टेड शेप, या फिर पिरामिड ऐसा बनता है, इसे बोलते हैं हम अपराइट, यानी सीधा।
चाहे सीधा बने पिरामिड चाहे इन्वर्टेड बने पिरामिड, फर्क नहीं पड़ता। सबसे नीचे पिरामिड में हमेशा सबसे नीचे की पोजीशन में प्रोड्यूसर्स ही आएंगे, क्योंकि पिरामिड की शुरुआत कहां से होती है? पिरामिड की शुरुआत हमेशा प्रोड्यूसर्स से ही होगी, ऐसा एल्टोनियन ने बोला है, मेरे द्वारा नहीं, एल्टोनियन भाई साहब के द्वारा दिया गया कंसेप्ट है। और हाईएस्ट लेवल पे हमेशा कौन आते हैं? Highest level is the top of the food chain. Food chain में जो टॉप पे आते हैं वो ही सबसे ऊपर आते हैं, यानी टर्शरी कंज्यूमर्स। अगर टर्शरी कंज्यूमर्स के ऊपर भी कोई है तो क्वार्टनरी कंज्यूमर्स यहां आ जाएंगे। बस कहने का मतलब यह है पिरामिड हमेशा शुरुआत करेगा प्रोड्यूसर से और उसी फूड चेन को रिप्रेजेंट कर देगा, जैसे कि ग्रासेस सबसे पहले, फिर ग्रास हॉपर, फिर फ्रॉग, फिर स्नेक, और स्नेक को खाने वाले वल्चर। तो ये ही फूड चेन को अगर मुझे डिफाइन करना है तो मैं किस तरीके से कर सकता हूं? पिरामिड के रूप से। कैसे करूंगा वो अभी आपको बताऊंगा, बट इतना ध्यान रखना, फर्स्ट पॉइंट फर्स्ट, प्रोड्यूसर सबसे नीचे रहेंगे, सबसे ऊपर फूड चेन में जो सबसे लास्ट में आते हैं वो ही यहां पे भी सबसे लास्ट में आते हैं। देखिए दो बनेंगी, जैसा मैंने आपको बताया, horizontal bar, horizontal bar of the pyramid क्या रिप्रेजेंट करता है? स्पेसिफिक ट्रॉफिक लेवल्स। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाली आप बार देखो जो मैंने अभी मार्क करी है, ये वाली देखिए, ये वाली देखिए, ये सारी जितनी भी हॉरिजॉन्टल बार्स हैं ये क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं? ये कुछ नहीं बल्कि ट्रॉफिक लेवल्स को रिप्रेजेंट करती हैं। जैसे सबसे पहले कौन आता है, अगर आप फूड चेन का प्रोसेस याद करो ट्रॉफिक स्ट्रक्चर में सबसे पहले कौन आते थे? प्रोड्यूसर्स। फिर उसके बाद कौन आते थे? फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर, फिर आते थे सेकंड ऑर्डर कंज्यूमर, फिर आते थे third order consumer, and the last is your fourth order consumer. यानी कि सबसे पहले प्लांट्स, फिर कौन आते हैं? ग्रास हॉपर, फिर कौन आते हैं? फ्रॉग, फिर कौन आता है? आपके स्नेक्स, फिर कौन आते हैं? वल्चर। तो इसको अगर मुझे लिखना है इस तरीके से ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है तो उस पूरे प्रोसीजर का नाम है ecological pyramids. And horizontal bar हर एक ट्रॉफिक लेवल को शो करता है। सबसे पहला, सबसे जो नीचे का ट्रॉफिक लेवल होता है वहां पे प्रोड्यूसर्स और उसके ऊपर सारे कंज्यूमर्स और सबसे ऊपर टॉप लेवल कार्निवोर या टॉप लेवल कंज्यूमर होता है। अच्छा, लेंथ क्या शो करती है इसकी? लेंथ जो होती है, जैसे ये आप देखो, ये जो है इसकी लेंथ है और हर बार यहाँ पे लेंथ जो है वो कम होती जा रही है। इसकी लेंथ क्या शो करती है? लेंथ शो करती है या तो कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, क्या बायोमास है, क्या एनर्जी है। मेरे कहने का मतलब ये है कि पिरामिड जो है वो तीन तरीके के होते हैं। एक होता है पिरामिड ऑफ नंबर, एक होता है पिरामिड ऑफ बायोमास और एक होता है पिरामिड ऑफ एनर्जी। तो ये लेंथ शो करेगी कि नंबर कितने हैं या फिर बायोमास कितना है या फिर एनर्जी कितनी है। और सिमिलरली ये पोजीशन भी मैं आपको दिखाऊंगा, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड। चाहे वो इन्वर्टेड हो चाहे वो अपराइट हो, याद रखना नीचे प्रोड्यूसर्स ही आएंगे। ऐसा मत कर देना कि यहां पे टॉप लेवल कार्निवोर कर दो, कहना कि हमने तो इकोलॉजिकल पिरामिड को उल्टा कर दिया। नहीं नहीं, शेप कैसी बनती है वो भी आपको धीरे धीरे समझ में आएगा, बट इतना याद रखना सबसे नीचे प्रोड्यूसर्स और सबसे ऊपर टॉप लेवल कार्निवोर्स ही आते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड में।
चलिए टाइप्स ऑफ पिरामिड देखो, pyramid of number, pyramid of biomass, pyramid of energy. Pyramid of numbers upright भी होते हैं, इन्वर्टेड भी होते हैं। Similarly pyramid of biomass upright भी होता है, इन्वर्टेड भी होता है। और पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा ऑलवेज वर्ड लिखा है, ऑलवेज अपराइट होता है। सो, यहां पे अपराइट शेप कब बनेगी, यानी कि इस तरीके की शेप कब बनेगी, और यहां पे इन्वर्टेड कब बनेगा, ये मैं अभी आपको बताऊंगा। सिमिलरली पिरामिड ऑफ बायोमास में कब अपराइट बनेगा, कब इन्वर्टेड बनेगा, but pyramid of energy is always upright. चलिए सबसे पहले बात करते हैं पिरामिड ऑफ नंबर की। इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ नंबर क्या बताता है, चलिए एक पिरामिड बना लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहले यह इकोलॉजिकल पिरामिड। अब इस पिरामिड में सबसे नीचे कौन आते हैं? सबसे नीचे आप जानते हो ट्रीज या प्लांट्स। फिर इसके बाद कौन आते हैं? इसके बाद आते हैं मान लीजिए ग्रास हॉपर। इसके बाद कौन आता है? फ्रॉग, स्नेक एंड वल्चर। अब मैं ये कह रहा हूं कि ये सबसे पहले आपको क्या पता लगाना है, इसकी शेप देखो, शेप क्या है? अपराइट शेप है इसकी, करेक्ट। अपराइट का मतलब क्या है कि सबसे नीचे तो हमेशा ही ट्रीज आएंगे, बट सबसे नीचे जो ट्रीज हैं उनके नंबर जो है सबसे ज्यादा है, यानी because this is a pyramid of number, तो पिरामिड ऑफ नंबर में आपको क्या काउंट करना है? नंबर ऑफ इंडिविजुअल। जैसे एक क्लास के अंदर मान लीजिए बच्चे बैठे हैं और मुझे पता लगाना है कितने बच्चे बैठे हैं, तो मैं क्या करूंगा, सबके ऐसे पकड़ पकड़ के, अच्छा एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ऐसे नंबर्स को काउंट करना, इंडिविजुअल नंबर्स को काउंट करने का नाम है पिरामिड ऑफ नंबर्स। तो पिरामिड ऑफ नंबर्स क्या शो करता है? Number of organisms in each trophic level. हर एक ट्रॉफिक लेवल में, इस वाले ट्रॉफिक लेवल में कितने ऑर्गेनिजम्स है, इसमें कितने, इसमें कितने, इसमें कितने, जितने नंबर्स होंगे उतना काउंट करो। अच्छा याद रखना, साइज से कोई लेना देना नहीं है, बड़ा जानवर है या छोटा जानवर, इससे लेना देनी नहीं, नंबर से लेना देना है। यानी कि आपको ये पता नहीं लगाना उस क्लास में बच्चों का साइज कितना है, बच्चों की हाइट कितनी है, कोई छोटा है या लंबा है, उसका नाम क्या है, कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ याद रखो किस क्लास में कितने बच्चे आप गिन रहे हो। सबसे नीचे आए तो पता चला कि ट्रीज की जनसंख्या सबसे ज्यादा, फिर आप ऊपर नंबर ऑफ काउंट करने लगे तो पता चला ग्रास हॉपर की जनसंख्या ट्रीज से कम है। फिर ग्रास हॉपर के बाद आपने फ्रॉग्स को काउंट किया टेरेस्ट्रियल एरिया में, तो आपको पता चला कि यार फ्रॉग की जनसंख्या वैसे तो बहुतों से ज्यादा है बट ग्रास हॉपर से कम है। फिर स्नेक को काउंट किया तो पता चला स्नेक और कम है, वल्चर्स की पॉपुलेशन सबसे कम मिलेगी। यानी कि अगर मैं आपसे बोलूं अपराइट पिरामिड का मतलब क्या है, अपराइट पिरामिड का मतलब है कि नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो हैं वो नीचे सबसे ज्यादा हैं, नीचे सबसे ज्यादा, फिर धीरे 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 उनकी जनसंख्या जो है वो कम होती जा रही है। इसी पिरामिड को हम लोग अपराइट कहते हैं। और अगर मैं यही चीज इन्वर्टेड बना दूं, देखो अब इन्वर्टेड, और इन्वर्टेड में मैं ऐसे बना दूं, ये रहे डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स, और मान लीजिए यहाँ पे हम बोलते हैं प्रोड्यूसर्स हैं, तो मतलब हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, प्रोड्यूसर सबसे कम है, फिर उसके बाद ग्रास हॉपर उससे ज्यादा है, फिर हम बोलते हैं कि फ्रॉग जो है वो ग्रास हॉपर से ज्यादा है, फिर हम बोलते हैं स्नेक जो है वो फ्रॉग से भी ज्यादा है, और फाइनली सबसे ऊपर की तरफ वल्चर इससे भी ज्यादा है। अगर मैं इन्वर्टेड बनाता हूं, बट अभी मैं आपको ये नहीं बता रहा हूं कब इन्वर्टेड हो सकता है कब अपराइट हो सकता है, मैं सिर्फ आपको कंसेप्ट समझा रहा हूं। तो इस एग्जाम्पल को ये मत समझ लेना कि यही वाला जो एग्जाम्पल है ये मैं आपको बताना चाह रहा हूं, नहीं, मैं सिर्फ आपको डिफाइन करना चाह रहा हूं कि चाहे हम उसको अपराइट लें चाहे हम उसको इन्वर्टेड लें, सबसे नीचे हमेशा प्रोड्यूसर ही आता है। बट उसका मीनिंग क्या है? मीनिंग ये है कि अगर हम अपराइट बनाते हैं तो नीचे से ऊपर की तरफ पॉपुलेशन क्या करती है, डिक्लाइन करती है, यानी सबसे नीचे जो है वो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन, सबसे ऊपर सबसे कम पॉपुलेशन। और अगर मैं आपसे बोलता हूं इन्वर्टेड बनाता हूं, इन्वर्टेड का मतलब क्या है, सबसे ऊपर पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, सबसे नीचे सबसे कम है, इसका मतलब यह है। अब कौन सी सिचुएशन में ऐसा हो सकता है उसको समझते हैं। चलिए, पिरामिड ऑफ नंबर्स जो हैं वो अपराइट कब हो सकते हैं, याद रखना, चाहे टेरेस्ट्रियल की बात करो चाहे एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करो, हमेशा नंबर्स को काउंट करोगे तो अपराइट पिरामिड ही मिलेगा। मतलब क्या हुआ इसका? इसका मतलब हुआ आप एक काम करिए, पूरे धरती पे जो you know हम लोग बात कर रहे हैं अभी स्थल एरिया की, यानी लैंड की, टेरेस्ट्रियल की, लैंड पे पाए जाने वाले ट्रीज सबसे ज्यादा हैं, ग्रासेस सबसे ज्यादा हैं, है ना, पेड़ पौधे सबसे ज्यादा है नंबर्स में काउंट करोगे तो। फिर उसके बाद कौन आते हैं? प्राइमरी हर्बीवोर्स। फिर कौन आते हैं उसके बाद? प्राइमरी जो कार्निवोर्स हैं। फिर आते हैं धीरे धीरे, अगर आप ऊपर की तरफ चलोगे तो आप देखोगे टॉप लेवल कार्निवोर्स जैसे शेर, उनकी जनसंख्या बहुत कम है। अगर आप देखो लायन, उनकी जनसंख्या कम है, टाइगर, उनकी जनसंख्या कम है। जैसे जैसे आप पिरामिड में ऊपर की तरफ आओगे जनसंख्या कम होती चली जाती है दोनों एरियाज में, टेरेस्ट्रियल हो चाहे एक्वेटिक हो। एक्वेटिक में यहाँ पे सबसे नीचे कौन होते हैं? फाइटोप्लांक्टन। फिर कौन होते हैं? जू प्लांक्टन। फिर कौन होते हैं? स्मॉल फिशेस, फिर large fishes and finally whale मान लीजिए। तो ये भी एक फूड चेन है, बट इस फूड चेन में भी आप देखोगे फाइटोप्लांक्टन जो है वो बहुत टाइनी होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, बट बहुत सारे होते हैं, करोड़ों जन, करोड़ों होंगे, सत्तर परसेंट पूरा ग्लोब जो है पानी से भरा पड़ा है। फिर आप देखिए जू प्लांक्टन उससे कम होंगे, बट नंबर हमेशा ऊपर की तरफ डिक्रीज हो रहा है दोनों केसेस में। फिर अगर आपसे पूछा जाए कि एक बात बताओ, आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों इमेजेस में, तो फिर अगर आपसे पूछा जाए कि एक बात बताओ इन्वर्टेड कब बनेगा, ऐसा कौन सी सिचुएशन है कि पिरामिड ऑफ नंबर्स में इन्वर्टेड ग्राफ बन जाए, उसका सिर्फ एक स्पेशल केस है जब हम एक सिंगल ट्री की बात करते हैं। अब आपको यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है समझना क्या पॉइंट, जब एल्टोनियन ने ये ग्राफिकल सिस्टम की बात करी तो उन्होंने बोला trophic structure in an ecosystem. एक इकोसिस्टम में जब हम ट्रॉफिक स्ट्रक्चर को देखेंगे तो हम उसका अगर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बनाएं और उसके नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स को काउंट करें तो पिरामिड ऑफ नंबर्स निकल के आएगा। एल्टोनियन ने इन एन इकोसिस्टम बोला। अब इकोसिस्टम याद करो फर्स्ट क्लास में छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, और इकोसिस्टम तो एक पेड़ भी हो सकता है। तो एक पेड़ का अगर मैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन निकालूं पिरामिड ऑफ नंबर्स का, यानी एल्टोनियन की परिभाषा से सिर्फ एक पेड़ में चेक करूं कि कितने नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं, तो वहां पर पाए जाने वाला इकोलॉजिकल पिरामिड जो है वो इन्वर्टेड शेप का मिलता है। कैसे इन्वर्टेड शेप का मिलता है, ध्यान से देखिए। सबसे पहले मुझे बताओ सबसे नीचे कौन आता है। सबसे नीचे जब भी हम बात करते हैं ट्रॉफिक लेवल में या स्ट्रक्चर में, या हम बात करते हैं एल्टोनियन के हिसाब से, सबसे नीचे कौन है? प्रोड्यूसर्स। ठीक है, प्रोड्यूसर के बाद आप जानते हो फिर कंज्यूमर्स आते हैं। तो ट्री क्या है? एक प्रोड्यूसर है, एक ट्री की बात हो रही है तो यहां पे नंबर कितना हुआ? वन। अच्छा, इस एक ट्री के ऊपर, अब ध्यान से सुनिएगा, इस एक ट्री के ऊपर पांच पक्षी बैठे हैं, तो इस एक ट्री के ऊपर जो बर्ड्स कितनी बैठी हैं उनकी जनसंख्या कितनी हो गई? पांच नंबर्स में। तो देखो नंबर नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ा, ना कि ऊपर की तरफ घटा। घट कब रहा था? अपराइट में, बढ़ रहा है इन्वर्टेड में। अब देखिए फिर इन पांच बर्ड्स के ऊपर, अब जैसे हर एक बर्ड है ये, हर एक बर्ड के ऊपर पैरासाइट लगी है। कितनी पैरासाइट लगी है? दस पैरासाइट बैठी हैं। भाई हो सकता है एक बर्ड है उसके ऊपर दस पैरासाइट बैठी हैं, जुए बैठी हैं, छोटे छोटे कीड़े लगे हुए हैं, पैरासाइट लगे हुए हैं, तो हर एक बर्ड के ऊपर दस दस बैठे हैं। तो पैरासाइट का नंबर कितना हो गया अगर आप देखो बर्ड्स के ऊपर जो पैरासाइट हैं, क्योंकि ये भी एक दूसरे से एनर्जी को ही ले रहे हैं, ये भी फूड चेन है अगर आप ध्यान से देखो तो, तो ये हो गए पचास। फिर नंबर ऊपर की तरफ बढ़ा, और इन पैरासाइट्स पर भी एक पैरासाइट लगा होता है। पैरासाइट के ऊपर जो पैरासाइट लगता है उसे बोलते हैं हाइपर पैरासाइट्स। हाइपर पैरासाइट मतलब पैरासाइट के ऊपर पैरासाइट, और उन पैरासाइट्स की जो जनसंख्या है वो है एक पैरासाइट पर सौ। तो एक पक्षी के ऊपर बैठे पचास, हर एक पैरासाइट के ऊपर है सौ हाइपर पैरासाइट, तो यानी पांच सौ पैरासाइट्स, हाइपर पैरासाइट्स एक पक्षी के ऊपर हैं। और अगर आप देखो टोटल पांच हैं तो यानी कि कितने हो गए? ढाई हजार। सो मेरे कहने का मतलब है हाइपर पैरासाइट्स को अगर आप नोटिस करो तो वो हो गए ढाई हजार और पॉपुलेशन बढ़ गई। नंबर्स में मत जाना, सिर्फ इतना समझना अभी के लिए कि कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट ये कहा जा रहा है जब मैं एक सिंगल ट्री को डिफाइन करता हूं ना, एक इकोसिस्टम तो एक ट्री भी है, क्योंकि इकोसिस्टम क्या है, बायोटिक और अबायोटिक का इंटरेक्शन, जहां पे इंटरकनेक्टेडनेस है, यहां पे भी इंटरकनेक्टेडनेस है। अगर मैं सिर्फ एक ट्री का डिफाइन करता हूं, एक ट्री को देखता हूं, तो उस एक ट्री का जब भी मैं बात करूंगा तो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है कि एक ट्री के ऊपर बैठे हुए बर्ड्स की जनसंख्या ज्यादा है उस ट्री के कंपैरिजन में। तो ट्री कम है, बर्ड्स की जनसंख्या ज्यादा है, यानी कि सबसे नीचे जो बनेगा लेंथ वो ट्री का बनेगा, कम बनेगा, फिर बर्ड्स का थोड़ा सा ज्यादा बनेगा, फिर उसके बाद पैरासाइट्स का उससे भी ज्यादा बनेगा, और हाइपर पैरासाइट्स का सबसे ज्यादा बनेगा। और अगर इसको मेरे को एक शेप देनी पड़ जाए पिरामिड के रूप में, तो अगर आप देखो जनरली किस तरीके की शेप बन रही है, इन्वर्टेड पिरामिड। सो याद रखिएगा, अगर आपसे सवाल पूछा जाता है इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ नंबर्स क्या अपराइट ही हो सकता है, तो गलत हो गया, नहीं, एक पेड़ में इन्वर्टेड भी हो सकता है। बट अगर ऐसा लिखा जाए जनरली इट इज अपराइट, हाँ जनरली अपराइट होता है, बट हाँ एक एक्सेप्शनल केस है जहां पे इन्वर्टेड भी देखने को मिल सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एग्जाम्पल है। अच्छा, यहीं पे अगर आप इसको देखो स्पिंडल शेप्ड, अब ना एक तरीके का और बन जाता है स्पिंडल शेप्ड। अब स्पिंडल शेप्ड कैसे है वो समझना, याद करो यहां पे एक पेड़, एक पेड़ पे बैठे पक्षी ज्यादा, फिर पक्षी के ऊपर बैठे पैरासाइट्स उससे भी ज्यादा, और सबसे ज्यादा हाइपर पैरासाइट्स। अच्छा, एक पेड़, एक पेड़ पे बैठे पांच पक्षी, नंबर देखना आप ध्यान से, एक पेड़, एक पेड़ पे बैठे पांच पक्षी, और इन पांचों पक्षी को एक वल्चर खा जाए, ऐसा भी हो सकता है ना, फूड फीडिंग फूड रिलेशनशिप है, अलग अलग केसेस की बात कर रहे हैं, बस हम समझाने का आपको प्रयास कर रहे हैं। तो मैं बोल रहा हूं सबसे नीचे के पायदान पे हमेशा ट्रॉफिक लेवल में प्रोड्यूसर्स आते हैं। प्रोड्यूसर की कितने हैं अगर आप नंबर्स गिनो उनके, एक ही है, यानी कि एक ही पेड़ की बात हो रही है। एक पेड़ पे मान लीजिए पांच पक्षी बैठते हैं, पांच पक्षी को एक कार्निवोर खा जाए, मार जाए, तो फिर क्या होगा? तो फिर ये होगा कि उस पर्टिकुलर ग्राफ का शेप कैसे बनेगा। देखो उस पर्टिकुलर ग्राफ का इनिशियल शेप इन्वर्टेड जैसा दिखेगा यहां तक तो, क्यों? क्योंकि यहां पे आप देखो जनसंख्या नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रही है, यानी कि यहां पे एक है, यहां पे पांच पक्षी हैं, बट एकदम से एक पक्षी ने उसे खा लिया या दो पक्षी ने खा लिया तो हुआ क्या, फिर पॉपुलेशन कम हो गई। जैसी कम हो गई तो स्पिंडल तरीके की शेप बन जाती है इकोलॉजिकल पिरामिड की, इसलिए इसको स्पिंडल शेप्ड कहते हैं। सो स्पिंडल शेप्ड कब बनता है याद रखिएगा, जब नीचे से इनिशियली तो बढ़ रहा हो, इनिशियली क्यों बढ़ रहा हो, क्योंकि इन्वर्टेड टाइप दिख रहा हो, बट उससे कम जानवर उस ज्यादा को खा जाए तो फिर स्पिंडल हो जाता है, अगर आपसे ऐसा पूछा जाए तो।
अब बात करते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ बायोमास की। What is ecological pyramid of biomass? It is nothing but a graphical representation अगर अगेन, बट यहां पे क्या बात करी जा रही है, टोटल अमाउंट ऑफ लिविंग और organic matter in an ecosystem. Total amount of living और organic matter in a unit area in different trophic levels in a particular time period. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में ही हम लोग हमेशा चेक करते हैं इस पूरे के पूरे बायोमास को। अब क्या बोला जा रहा है सुनिए। अभी तक तो आप क्या कर रहे थे, अभी तक आप कर रहे थे कि क्लास में बैठे जितने बच्चे हैं उनकी नंबरिंग कर रहे थे। आप कह रहे थे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, करेक्ट। आप नंबरिंग कर रहे थे। अब आपको नंबरिंग नहीं करनी। अब आपको क्या करना है, उन बच्चों को तराजू में या वेइंग मशीन पे उठाना है और उनका वेट चेक करना है। आपको यह पता लगाना है कि वो कितने किलो के हैं हर एक बच्चा। तो आपको अंदाजा लगेगा कि उसका बायोमास क्या है। यानी कि जब भी मैं बात करता हूं बायोमास की, तो बायोमास क्या है, कुछ नहीं बल्कि हर एक ट्रॉफिक लेवल पे जो मास ऑफ लिविंग मटेरियल है उसी को हम बायोमास कहते हैं और उसी को हम स्टैंडिंग क्रॉप भी कहते हैं। तो हमें स्टैंडिंग क्रॉप पता लगाना है कि कितना स्टैंडिंग क्रॉप है हर एक ट्रॉफिक लेवल में। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो देखिए, जैसे ये एक पिरामिड बना, इस पिरामिड के सबसे नीचे में कौन थे? अगर हम लोग बात करते हैं पिरामिड ऑफ नंबर्स की इन टेरेस्ट्रियल या एक्वेटिक, सबसे नीचे कौन आ रहे थे? प्रोड्यूसर। तो प्रोड्यूसर का नंबर हम गिन रहे थे, करेक्ट। अब नंबर्स नहीं गिनने, अब क्या करना है, उसको तराजू पे नापो, किलो में नापो कितना है। फिर जैसे अभी हम एक चीज देखी थी, प्लांट्स, प्लांट से फिर ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर से फ्रॉग, फ्रॉग से स्नेक, स्नेक से वल्चर, करेक्ट। प्लांट्स को, सारे टेरेस्ट्रियल प्लांट्स को इकट्ठा करो, उसका वेट नापो। फिर सारे ग्रास हॉपर्स को इकट्ठा करो, उनका वेट नापो। सारे फ्रॉग को इकट्ठा करो एक साथ और उनका वेट नापो। स्नेक को इकट्ठा करो, वेट नापो, तो बायोमास पता चलेगा। बट जब आप नाप रहे हो इन सबको, तो एक चीज ध्यान रखनी है, याद रखना, क्या करना, उन सबको निचोड़ देना। एकदम निचोड़ देने का मतलब मेरा कहने का ये है कि उनके अंदर से पानी निकल जाना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए। हमेशा ड्राई वेट लेना है उनका, हमेशा ड्राई वेट में ही मेजर करा जाता है स्टैंडिंग क्रॉप। स्टैंडिंग क्रॉप क्या है? कुछ नहीं बल्कि एक ट्रॉफिक लेवल पे कितने किलो बायोमास पाया गया है किसी जानवर का। जैसे मान लीजिए प्लांट्स का बायोमास निकल के आता है एक हजार किलो, तो एक हजार किलो है कुछ नहीं बल्कि स्टैंडिंग क्रॉप है। बट जब कभी भी स्टैंडिंग क्रॉप को नापा जाता है तो याद रखना ड्राई वेट का इस्तेमाल करा जाता है, ना कि वेट वेट। पानी, मॉइस्चर कंटेंट निकालने के बाद वेट नापा जाएगा सबका। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मेरी बात समझना, आप हर एक इकोसिस्टम, बायोम, हैबिटेट में एक चीज नोटिस करोगे कि पीएच लेवल अलग है, सैलिनिटी अलग है, है ना, डेंसिटी अलग है। ऐसे ही रेनफॉल का पैटर्न तो अलग है। ऐसे ही आप नोटिस करोगे सिर्फ रेनफॉल का पैटर्न अलग नहीं है, ऐसे ही पानी मॉइस्चर कंटेंट अलग है, कहीं पे ह्यूमिडिटी ज्यादा है, कहीं पे ड्राइनेस ज्यादा है। सो, कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं हम लोग? जब भी हम किसी चीज को नापते हैं तो एक पैमाने से नाप सकते हैं, अलग-अलग चीजों में नहीं नाप सकते। जैसे आपने बचपन में करा होगा, एक आपको मीटर में दे रखा होगा, एक आपको किलोमीटर में दे रखा होगा एसआई यूनिट, तो फिर आप क्या करते थे, एक को कन्वर्ट करते थे। आप क्यों नहीं मीटर को किलोमीटर से कन्वर्ट कर सकते, यानी कि चेक कर सकते, जज कर सकते, क्योंकि दोनों की अलग-अलग यूनिट्स में है। एक यूनिट में बना लो तो पूरे वर्ल्ड में एक कॉमन ऑब्जर्वेबल यूनिट बन सके। इसी के लिए इकोलॉजिस्ट ने क्या बोला है, ड्राई वेट नापो। ड्राई वेट से क्या होगा, जो वेट बॉडी का अंदर मास होता है ना, वो डिफर कर सकता है। जैसे अगर मैं अपने आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आपने बचपन में एक काम करा होगा, मैंने तो करा है, ऐसे करके ना हम लोग क्या करते थे स्कूल्स में, ऐसे रुमाल निकालते थे और उसको गीला करते थे, और गीला करके ऐसे करके टका मारते थे, है ना, बहुत तेज लगता है। सूखा रुमाल मार के देखो किसी को नहीं लगेगा, पानी से वेट फर्क पड़ता है ना, ऐसे ही जानवर का वेट पे फर्क पड़ सकता है। इसीलिए हम लोग क्या कह रहे हैं, ड्राई वेट निकालना है स्टैंडिंग क्रॉप में। तो मॉइस्चर कंटेंट क्योंकि वेरी कर सकता है जगह जगह पे। तो पिरामिड ऑफ बायोमास याद रखिएगा, कुछ नहीं बल्कि ये चेक करना है कि कौन कितने किलो का है और उसका वेट कितना है। अच्छा, अब पिरामिड ऑफ बायोमास की जब बात करी जा रही है तो पिरामिड ऑफ बायोमास भी अपराइट बन सकता है और इन्वर्टेड बन सकता है। कौन से केस में वो अपराइट बनेगा, कौन से केस में वो इन्वर्टेड बनेगा, वो समझ लेते हैं। तो देखिए पिरामिड ऑफ बायोमास जो है वो अपराइट कहां बनता है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में। अब मैं दोबारा से एक बार रिवाइज करा रहा हूं, ध्यान से सुनना। पिरामिड ऑफ नंबर्स जो है वो अपराइट भी बन सकता है, इन्वर्टेड भी बन सकता है। अपराइट कहां बन सकता था? अपराइट बन सकता था एक्वेटिक में भी, टेरेस्ट्रियल में भी। इन्वर्टेड कहां बनता है? जब हम एक सिंगल ट्री की बात करते हैं, करेक्ट। ऐसे ही अब मैं आपसे कह रहा हूं पिरामिड ऑफ बायोमास जिसमें हम लोग स्टैंडिंग क्रॉप को चेक करते हैं, वो अपराइट भी बन सकता है और इन्वर्टेड भी बन सकता है। तो अपराइट कहां बनेगा? टेरेस्ट्रियल में। इन्वर्टेड कहां बनेगा? एक्वेटिक में। ये ध्यान रखना है, बन दोनों जगह सकता है, यानी अपराइट भी और इन्वर्टेड भी दोनों जगह बनेगा, बट कौन सी शेप बनेगी? अपराइट टेरेस्ट्रियल में, इन्वर्टेड में एक्वेटिक। ये याद रखना है, आपको पूछा जाएगा एग्जाम के अंदर। तो biomass of primary producers plant is maximum and it keeps decreasing as we move up the trophic level. यानी कि अब क्या करना है, टेरेस्ट्रियल मतलब लैंड के ऊपर, लैंड के ऊपर सबसे नीचे आप जानते हो, या पानी के अंदर भी सबसे नीचे हमेशा प्रोड्यूसर्स आते हैं, ट्रॉफिक स्ट्रक्चर के अंदर भी प्रोड्यूसर्स आते हैं। चलिए अब हम बोल रहे हैं pyramid of biomass is upright, इसका मतलब क्या है? सबसे नीचे कौन है? प्लांट्स।
तो प्लांट्स का जब वेट निकाला तो सबसे ज्यादा प्लांट्स का वेट निकल के आया। फिर हम लोगों ने किसका वेट निकाला, ग्रास हॉपर का। ग्रास हॉपर का जब वेट निकाला तो प्लांट से कम निकल के आया। फिर फ्रॉग का निकाला तो फ्रॉग का वेट यहाँ पे कम निकल के आया। फिर स्नेक का निकाला, स्नेक का वेट इससे कम निकल के आया, और सबसे कम वेट वल्चर का निकल के आया। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इनके नंबर्स से फर्क पड़ा। आप देखिए एक्चुअल में नंबर्स जो है ना, वल्चर, वल्चर आपको लगेगी ग्रास हॉपर के मुकाबले कि कितनी भारी है, बट वल्चर्स हैं कितनी, 2000, 3000, 4000, 10000, वही ग्रास हॉपर कितने करोड़ों में। तो नंबर्स की वजह से उनके वेट में डिफरेंस आ गया। बट हाँ, जब ऑब्जर्व करा गया टेरेस्ट्रियल एरिया में तो सबसे ज्यादा वेट प्लांट्स का निकला, सबसे कम वेट टॉप लेवल कार्निवोर्स का निकल के आता है हमेशा कोई भी फूड चेन के अंदर। सो, अगर मेरे को इसको एक डायग्राम के अंदर बनाना होगा, कौन सा पिरामिड बनेगा, देखो अपराइट पिरामिड की शेप ले रहा है, इसलिए हम लोग इसको पिरामिड ऑफ बायोमास में अपराइट पिरामिड कहते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी। ऐसा क्यों होता है? बायोमास जो है वो ऊपर की तरफ जाता है तो डिक्रीज होता चले जाता है। क्यों हमेशा ऐसा मिल, देखने को मिलता है? बिकॉज बायोमास जब भी ट्रांसफर होता है तो सारा का सारा नहीं होता। जो कोई भी जानवर जब एक किसी को खाता है तो वो कंप्लीट नहीं खा पाता। क्यों? क्योंकि कुछ ना कुछ जो बायोमास होता है वो निकल जाता है। किसमें निकल जाता है? एज अ वेस्ट। तो याद रखना वेस्ट के फॉर्म में फीसिस की, कार्बन डाइऑक्साइड, रेस्पिरेशन, मेटाबॉलिज्म में कुछ यूज हो जाता है। यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूं आपने 10 किलो चिकन खाया और वो 10 किलो चिकन खाने के बाद आ, आपको आ, किसी शेर ने खा लिया, तो क्या उसको भी 10 किलो चिकन मिल गया? नहीं, वो 10 किलो चिकन नहीं मिला, क्योंकि 10 किलो चिकन आपने जब खाया था तो डाइजेशन में, रेस्पिरेशन में, आपके मेटाबॉलिज्म में बहुत सारी एनर्जी उसकी यूज हो गई, तो उसको कुछ हिस्सा ही उसका पहुंच पाता है। तो हमेशा नीचे से जब भी ऊपर बायोमास ट्रांसफर होता है तो वो कम होता है अपराइट पिरामिड के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप जनरली देखोगे जो फूड चेन्स होती हैं वो जनरली जो होती हैं छह ट्रॉफिक लेवल से ज्यादा की नहीं मिलती, पांच या छह। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए why food chains are not generally, ऐसा क्यों नहीं मिलता कि फूड चेन में आपको दस ट्रॉफिक लेवल्स देखने को मिल जाए, ऐसा कभी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमेशा बायोमास ऊपर की तरफ जाते वक्त गिरता चले जाता है और गिरता चले जाता है तो फिर जानवर को कम मिलता है ऊपर की तरफ, तो एनर्जीज भी गिरती चली जाती हैं। आगे हम पढ़ेंगे। अच्छा, पिरामिड ऑफ बायोमास इन्वर्टेड कब हो सकता है? पिरामिड ऑफ बायोमास जनरली, अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा हूं दोबारा से, pyramid of biomass generally upright होता है। कहां पे? एक्वेटिक में। पर it may be inverted also, हो भी सकता है इन्वर्टेड। सो अगर आपसे पूछ लिया जाए, आपसे ऐसा बोला जाए pyramid of biomass is always inverted, always नहीं, ऐसा नहीं है, मे बी इन्वर्टेड हो भी सकता है। बट हाँ, जैसे अगर आपसे बोला जाए टेरेस्ट्रियल में इट इज ऑलवेज अपराइट, हाँ ऑलवेज अपराइट। तो ये थोड़े पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने पड़ेंगे। तो pyramid of biomass in aquatic ecosystem may be inverted. अब वो इन्वर्टेड कैसे हो सकता है वो देखिए आप।
सबसे नीचे कौन आता है? अगर मैं एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करूं, एक्वेटिक इकोसिस्टम में सबसे नीचे फाइटोप्लैंक्टन्स आते हैं, करेक्ट। और फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर कौन आते हैं? जू प्लैंक्टन्स। और जू प्लैंक्टन्स के ऊपर स्मॉल फिशेस, स्मॉल फिशेस के बाद लार्ज फिशेस, एंड फाइनली फिर वेल या फिर जो टॉप लेवल कार्निवोर्स होते हैं वो आते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स का वेट निकालो, अब यहां पे बायोमास निकाल रहे हो, वेट निकालोगे तो कम निकलेगा। किसके कंपैरिजन में? जू प्लैंक्टन के कंपैरिजन में। जू प्लैंक्टन के कंपैरिजन में फाइटोप्लैंक्टन का कम निकलता है, इसलिए आप देखो यहां पे इन्वर्टेड बायोमास बनता है। तो आप अगर जू प्लैंक्टन का वेट निकालते हो तो फाइटोप्लैंक्टन से ज्यादा मिलेगा। ऐसे ही स्मॉल फिशेस का वेट निकालते हो, जितनी भी छोटी छोटी मछलियां सबको इकट्ठा करो और उसका वेट निकालो तो जू प्लैंक्टन से ज्यादा निकलेगा। लार्ज जितनी भी मछलियां हैं, बड़ी बड़ी मछलियां, उनका वेट बायोमास ज्यादा निकलेगा एंड वेल का वेट सबसे ज्यादा मिलेगा। एक्वेटिक इकोसिस्टम की खासियत है, इसलिए यहां पे एक चीज याद रखना, बायोमास हो सकता है कि कैसा मिल जाए आपको, इन्वर्टेड शेप का मिल जाए। और वो क्यों होता है इन्वर्टेड शेप का, उसके पीछे का भी एक बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन्स जो है ना वो रिप्रोड्यूस तो बहुत जल्दी कर लेते हैं, बट उनकी लाइफ उतनी ही शॉर्ट होती है। सो जनरली शॉर्ट लाइफ होने की वजह से जल्दी मर जाते हैं। और याद करो जब हमने बात करी थी इकोलॉजिकल पिरामिड्स की, तो बायोमास में हमने एक वर्ड बोला था per unit area in a particular time period, यानी उस टाइम पीरियड की बात हो रही है। तो एक टाइम पीरियड के अंदर जू प्लैंक्टन ज्यादा लंबा जीते हैं, फाइटोप्लैंक्टन कम जीते हैं। तो फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं जनरली आप देखेंगे जल्दी मर जाते हैं, जल्दी मरने की वजह से उनका बायोमास कम रह जाता है, इसलिए इन्वर्टेड शेप देखने को मिल सकती है कहां पे, आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम के अंदर। That is very very important, ये आप नोटिस कर सकते हैं एक्वेटिक इकोसिस्टम। चलिए बात करते हैं फाइनली पिरामिड ऑफ एनर्जी की, इकोलॉजिकल पिरामिड का सबसे last type of pyramid energy pyramid. और एनर्जी पिरामिड में एक चीज दिखी थी हमने, इट इज ऑलवेज अपराइट, यानी कि हमेशा पिरामिड इसी शेप का बनेगा, इन्वर्टेड शेप का कभी नहीं बनेगा। तो बात करते हैं क्यों इन्वर्टेड शेप का नहीं बनेगा, बट सबसे पहले आप एनर्जी की बात करते हैं। देखिए अगर मान लीजिए ट्रीज को 100% एनर्जी मिलती है, 100%, अब हम जितनी भी एनर्जी मिल रही है उसको हम 100 मान के चल रहे हैं, तो कंपैरिजन के लिए मान लीजिए 100 एनर्जीज मिली हैं, 100% एनर्जी किसके पास है अभी? हमारे ट्रीज के पास है, फॉरेस्ट के पास है, हमारे प्लांट्स के पास है। तो उनको खाने वालों के पास हमेशा एक चीज नोटिस करोगे क्या, कि कुछ ही एनर्जी ट्रांसफर हो पाती है, यानी कि एनर्जी जो है वो लॉस हो जाती है जैसे ही ऊपर की तरफ मूव करती है। फिर जैसे ही इंसेक्ट या लार्वा यू नो पर्टिकुलरली ऊपर की तरफ खाए जाएंगे तो एनर्जी और कम पहुंचेगी, एंड फाइनली एनर्जी सबसे कम कहां पहुंचती है, सबसे कम एनर्जी सबसे ऊपर वाले टॉप लेवल कार्निवोर्स को मिलती है। चलिए यहां से हम लोग अच्छे से समझ सकते हैं कैसे हो रहा है। देखिए सन से एनर्जी मिली, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के पास। प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के पास कितनी एनर्जी पहुंची? 100%। बट 100% प्राइमरी कंज्यूमर्स के पास नहीं पहुंची, 90% एनर्जी वेस्ट हो जाती है। ये नियम है, लिंडमैन्स रूल भी बोलते हैं इसे। लिंडमैन्स रूल क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये लिंडमैन के द्वारा दिया गया था एक पूरा का पूरा प्रिंसिपल, जिन्हा जहां पे उन्होंने ये बोला था कि सिर्फ 10% एनर्जी जो होती है टोटल वो ट्रांसफर होती है और 90% एनर्जी हमेशा वेस्ट हो जाती है या यूज हो जाती है, यानी कि एनर्जी लॉस हो जाती है 90%, सिर्फ 10% एनर्जी ऊपर जाती है। प्राइमरी कंज्यूमर्स को जब खाया सेकेंडरी कंज्यूमर्स ने तो 10% का 10% यानी 1% ही एनर्जी ऊपर गई, फिर 1% का 0.1% ऊपर गई और सबसे कम एनर्जी 0.01% सबसे एपेक्स प्रेडेटर्स के पास पहुंची। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि याद रखना, जब कभी भी जैसे फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स, प्लांट से ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर से आपका फ्रॉग, फ्रॉग से स्नेक, स्नेक से वल्चर, ये एक हमारी फूड चेन है। और हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि ग्रास हॉपर ने कहां से अपनी एनर्जी को लिया? प्लांट से। फ्रॉग ने कहां से लिया? ग्रास हॉपर से। चलो अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे 100% है, क्या 100% ही आगे ट्रांसफर हो पाएगी? जी नहीं, 100% आगे ट्रांसफर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि जो खाना हम खाते हैं या कोई भी, चाहे वो प्लांट्स हो कोई भी हो, रिप्रोडक्शन में, अपने ग्रोथ में, अपनी स्टेबिलिटी में, अपने डेवलपमेंट में, अपने मेटाबॉलिज्म में, अपने बॉडीली फंक्शंस को कवर करने में 90% एनर्जी जो है वो यूटिलाइज हो जाती है। तो सिर्फ 10% एनर्जी ही आगे ट्रांसफर हो पाती है। तो सिर्फ 10% कहां पहुंची? ग्रास हॉपर के पास। अब ग्रास हॉपर भी उड़ रहा है, उड़ने के लिए उसको एनर्जी लगी, ठीक है, इधर उधर जा रहा है, खाना खाने जा रहा है, बॉडीली फंक्शंस कर रहा है, उसका भी डाइजेशन हो रहा है, हार्ट चल रहा है, सब कुछ चल रहा है मान लीजिए। तो वो सारे बॉडीली फंक्शंस को परफॉर्म करने में 90% किस चीज का जो उसके पास आई थी, और उसके पास कितनी आई थी? 10%। तो उस 10% का 90% वेस्ट हो गया और उस 10% का सिर्फ मात्र 10% आगे जा पाया फ्रॉग के पास। तो इसलिए 1% फ्रॉग के पास आया। अब इसका भी 90% वेस्ट हो जाएगा और मात्र सिर्फ 10% 1% का यानी 0.1% कहां जाएगा? स्नेक के पास। और स्नेक का भी 0. जो 1% का 90% उसकी बॉडीली फंक्शंस मेटाबॉलिज्म में वेस्ट हो जाएगा और सिर्फ 0.01% कहां पहुंच पाएगा? वल्चर के पास। इसलिए हमेशा फूड चेन जो है 4 या 5 या 6 ट्रॉफिक लेवल्स की होती है, क्योंकि बायोमास और एनर्जी जो है वो इतना ज्यादा ट्रांसफर नहीं हो पाता है ऊपर की तरफ, क्योंकि जब जब ट्रांसफर होता है तब तब क्या होता है, एनर्जी डिक्लाइन होती चली जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है। सो याद रखिएगा, एनर्जी हमेशा डिक्लाइन करेगी ऊपर की तरफ। अब दूसरी बात यह है कि पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट ही क्यों बनेगा? ऐसा क्यों होता है कि अपराइट ही बने? क्योंकि एनर्जी हमेशा प्रोड्यूसर से याद रखना हमेशा प्रोड्यूसर से ऊपर की तरफ जाएगी, यानी हमेशा एनर्जी जो होती है वो प्रोड्यूसर से आ, क्या कहते हैं कंज्यूमर्स के पास जाती है, ना कि कंज्यूमर्स से प्रोड्यूसर के पास आती है। सो, इसी वजह से आप देखेंगे सबसे ज्यादा एनर्जी सनलाइट से बनाने वाले ऑटोट्रॉप्स और ऑटोट्रॉप्स के बाद कंज्यूमर हमेशा एनर्जीज को लेते हैं, इसलिए फूड चेन हमेशा आप ऑटोट्रॉप से शुरुआत करते हैं। सो, एनर्जी सबसे ज्यादा कहां होती है? ट्रीज के पास, ऑटोट्रॉप्स के बाद, और उसके बाद एनर्जी ऊपर की तरफ मूव ऑन करती है, और जब भी मूव ऑन करेगी तो वो डिक्लाइन ही होगी। अब मान लो एक हाइपोथेसिस ले रहा हूं कि अगर ऐसा होता कि pyramid of energy can be inverted, वैसे होती नहीं है, कभी भी नहीं होगी, 100% क्लियर, ऑलवेज अपराइट होगी, बट मान लो अगर होता तो क्या होता? तो प्लांट्स के पास एनर्जी है 1% और उसको खाने वाले के पास जो एनर्जी जा रही है, यानी ग्रास हॉपर के पास जो एनर्जी आ रही है वो 10% नहीं। एनर्जी हमेशा लॉस होती है, लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स याद करो, सेकेंड लॉ, जैसे जैसे एनर्जी ट्रांसफर होती है वैसे वैसे लूज करती है, ना कि डेवलप हो जाती है, एक्स्ट्रा नहीं हो पाती। आप you can not create more energy. तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का लॉ वन लॉ टू याद रखना है यहां पर। इसलिए इट इज नॉट पॉसिबल कि एनर्जी ऊपर की तरफ मूव करे, हमेशा एनर्जी कैसे ज्यादा नहीं मूव करेगी, कम मूव करेगी ऊपर की तरफ, यूनिडायरेक्शनल होती है, वो बाई डायरेक्शनल नहीं हो सकती। ऐसा नहीं हो सकता ऊपर से नीचे आ जाए, ना ही आ, नीचे से ऊपर ज्यादा जा सकती है, हमेशा ऑलवेज अपराइट पिरामिड ही बनाएगी। चलिए कुछ लूपहोल्स की बात करते हैं अब कि इकोलॉजिकल पिरामिड जो एल्टोनियन के द्वारा दिया गया कंसेप्ट है उसमें कुछ लूपहोल्स हैं क्या? हाँ जी, कुछ लूपहोल्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए, it is very difficult to assign the organism to a specific trophic level. अब मुझे एक बात बताना ध्यान से, ये आपका प्लांट्स, प्लांट्स हैं ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को खाया फ्रॉग ने, फ्रॉग को खाया स्नेक ने, स्नेक को खाया वल्चर ने, करेक्ट। अब मुझे एक बात बताओ, प्लांट्स को अगर रैबिट ने खाया तो, या ग्रास हॉपर को अगर डायरेक्टली स्नेक ने खाया तो, तो फ्रॉग कौन से ट्रॉफिक लेवल में माना जाएगा? थर्ड पे या है ही नहीं? या फ्रॉग जो है रैबिट को खा ले तो, क्योंकि फूड वेब का कंसेप्ट तो यही कहता है। So the whole point is, एक ऑर्गेनिज्म अलग अलग ट्रॉफिक लेवल्स में आता है, उसको कैसे डिफाइन करोगे आप? सो सर्टेन प्लांट्स जो कार्निवोर्स हैं, अभी हम उनकी भी बात करेंगे, उनको आप डिफाइन नहीं कर पाए हो यहाँ पे। तो एल्टोनियन की कुछ कमियां हैं। सबसे पहली कमी क्या है एल्टोनियन की, कि एल्टोनियन ने ये नहीं बताया कि एक ही जानवर मल्टीपल ट्रॉफिक लेवल्स में आ सकता है, क्योंकि फूड वेब का कंसेप्ट यहाँ पर रिप्रेजेंट नहीं है, सिर्फ फूड चेन का रिप्रेजेंट करा है एल्टोनियन ने। तो पहली चीज तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का सबसे बड़ा लूपहोल क्या है कि आप यहाँ पे सिर्फ फूड चेन एक्सप्लेन कर सकते हो, फूड वेब एक्सप्लेन नहीं कर सकते। दूसरा, आप ये नहीं बता सकते कि एक जानवर मल्टीपल ट्रॉफिक लेवल्स में है। कुछ फूड चेन में एक जानवर जो है रैबिट जो है वो यहां आता है, कुछों में रैबिट यहां आता है, कुछों में फ्रॉग जो है वो टॉप लेवल कार्निवोर बन सकता है, कईयों में वो जो है, जैसे अब फ्रॉग टॉप लेवल कार्निवोर कैसे बन सकता है, इसका एग्जांपल दूं मैं आपको।
मान लीजिए प्लांट्स, प्लांट से हुआ ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर से हुआ फ्रॉग, और फ्रॉग मर गया, डेथ हो गई। अब इसका अगर तुम्हें एक लॉजिकल पिरामिड बनाना है तो कैसा बनेगा? देखो सबसे बड़ा प्लांट्स, फिर ग्रास हॉपर, फिर फ्रॉग। अब ये बन गया सबसे लेवल, सबसे टॉप लेवल का चेन में। तो ये टॉप लेवल की चेन में है, कौन से ट्रॉफिक लेवल में, ये हम डिफाइन नहीं कर पाते हैं, तो प्रॉपरली डिफाइन नहीं हो पाता, फूड वेब डिफाइन नहीं हो पाता, इसलिए प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, decomposers and detritivores are not part of the pyramid. एक बहुत बड़ा लूपहोल है कि डीकम्पोजर्स और डेट्रिटिवोर्स जो है ना वो इसका हिस्सा ही नहीं है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ फूड चेन कहां तक रह गई, जैसे प्लांट्स, ग्रास हॉपर, आपका फ्रॉग, स्नेक, वल्चर। ये नहीं बता रहे हो कि वल्चर जब मर जाता है तो डिकम्पोजर का कहां पे आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करोगे, ये वाली चेन इन्होंने एक्सप्लेन नहीं करी है, इसलिए इसका ये लूपहोल है। और कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो कार्निवोर्स हैं, उनको आपने हिसाब से नहीं लिया। जैसे अब मैं आपको एग्जांपल दूं, हम हमेशा कहते हैं ट्रॉफिक लेवल और फीडिंग फूड रिलेशनशिप के बेस पे एल्टोनियन ने ग्राफ बनवाया। सबसे नीचे प्लांट्स आते हैं, प्लांट सबसे नीचे आते हैं और प्लांट से ही एनर्जी ऊपर की तरफ जाती है। हम हमने अभी ये बात करी, मैंने आपको खुद बताया इकोलॉजिकल पिरामिड ऑफ एनर्जी में कि हमेशा नीचे से ऊपर को जाएगी, ऊपर से नीचे कभी नहीं आएगी एनर्जी। बट एक जगह ये केस खराब हो जाता है, क्यों? क्योंकि ये एक प्लांट है जिसको हम बोलते हैं पिचर प्लांट, और पिचर प्लांट ऑटोट्रॉफिक भी है, यानी कि ये अपना खाना भी खुद बना सकता है थ्रू दी फोटोसिंथेसिस। पर इसके फ्लैप पे अगर कोई मधुमक्खी या कोई भी मक्खी वक्खी आके बैठ जाती है, फ्लैप बंद कर लेते हैं और उसका जूस निकाल के, यानी कि ये कार्निवोर भी है प्लांट। तो ये अपनी एनर्जी को कहां से ले रहा है? ये प्लांट ही अपनी एनर्जी को एनिमल से ले रहा है, तो एनिमल से एनर्जी आ भी रही है, यानी कि बाई डायरेक्शनल हो गया। तो इस बाई डायरेक्शनल को इन्होंने नहीं लिया इस पूरे प्रोग्राम में। सो आप समझ पा रहे हो ये लूप होल्स हैं जिसके एक्सप्लेनेशन अभी तक एल्टोनियन नहीं दे पाए हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं bio accumulation and bio magnification के कंसेप्ट की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है bio accumulation and bio magnification. क्यों मैं आपसे ये कह रहा हूं? क्योंकि कुछ पॉल्यूटेंट्स हैं जो डिग्रेड नहीं हो पाते इजीली। अब मैं जब बोलता हूं नॉन डिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स, यानी कि देखिए पॉल्यूटेंट तो वो है जो एक्सेसिव है, एनीथिंग दैट इज एक्सेसिव और अनवांटेड उसे हम पॉल्यूटेंट कह देते हैं। मान लीजिए मैं आपसे कहूं आपके घर के बाहर जो है कूड़ा फेंक गया कोई, और इस कूड़े के अंदर क्या है, केले के छिक्कल हैं। केले के छिक्कल जो है डिग्रेडेबल है। क्यों? क्योंकि डिकम्पोजर्स, डेट्रिटिवोर्स इस पे लगेंगे और इसको खाद बना देंगे, बिल्कुल ऐसा हो जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर जो है वो ह्यूमस में कन्वर्ट हो जाएगा, सॉइल बदल जाएगी। बट मान लीजिए कोई ऐसा पॉल्यूटेंट है जो डिग्रेडेबल ही नहीं है, उसका क्या होगा? So there are lot of pollutants, और आगे जब हम पॉल्यूशन पढ़ेंगे तो हम लोग एक कंसेप्ट पढ़ेंगे जिसका नाम होता है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक pollutants, पीओपीज कहते हैं इसे। तो पीओपी के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। तो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट का मतलब होता है पीओपी, और ये ऐसे होते हैं जो बहुत लंबे समय तक और सालों साल और हजारों साल तक एटमॉस्फेयर के अंदर रहते हैं अगर वंस they are release. तो ऐसे नॉन डिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं, कई बार ऐसा देखने को मिला है कि ये मूव करते हैं। कहाँ पे मूव करते हैं? ट्रॉफिक लेवल्स के माध्यम से, फूड चेन के माध्यम से, एनर्जी फ्लो के माध्यम से एक जानवर से दूसरे जानवर के अंदर, और उसी से कंसेप्ट इमर्ज होता है बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन का। याद रखिएगा ये जो पॉल्यूटेंट्स हैं they are very very dangerous. क्यों? क्योंकि they can lead to cancer, they can lead to genetic disorders, they can lead to mutations. और ये जो होते हैं ये बहुत लंबे समय तक रह सकते हैं, लंबे ड्यूरेशन में रह सकते हैं। जितने लंबे समय तक रहेंगे उतना ही ज्यादा हार्म करते हैं। तो इस बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन के प्रोसेस को समझ लेते हैं। एक टर्म यहाँ पे सबसे पहले पढ़ लो, बायो परसिस्टेंस। वो टाइम ड्यूरेशन जितने समय तक एक वेस्ट एटमॉस्फेयर में, बायोस्फीयर में, हाइड्रोस्फीयर में, लिथोस्फीयर में, इकोस्फीयर में कहीं पर भी रहता है, उसका टाइम पीरियड, मतलब एक पॉल्यूटेंट निकला और उसका समय काल कितना है, कितने टाइम पीरियड तक वो रहेगा एटमॉस्फेयर के अंदर, बायोस्फीयर के अंदर, उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के जो हम बोलते हैं उसको बोलते हैं बायो परसिस्टेंट है ये, तो उसका टाइम पीरियड कितना है। अब बायो एक्यूमुलेशन और बायो मैग्निफिकेशन को समझो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है ये बायो एक्यूमुलेशन और bio magnification. What is bio accumulate? Bio मतलब क्या हो गया यहाँ पे? लिविंग। लिविंग के अंदर ही एक्यूमुलेट हो रहा है, और एक्यूमुलेट क्या हो रहा है? पॉल्यूटेंट, यानी कोई खराब चीज ही एक्यूमुलेट हो रही है। सो, ये बहुत ही ग्रेजुअल फिनोमिना है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो it is very gradual, gradual accumulation of pollutants, chemicals, synthetic chemicals, poison, कोई भी ऐसा सब्सटेंस इन एन ऑर्गेनिज्म। अब ध्यान से सुनिएगा, एक ऑर्गेनिज्म के अंदर ही पॉल्यूशन अगर बढ़ रहा है, पॉल्यूटेंट का लेवल अगर बढ़ रहा है, with the passage of time, जैसे जैसे समय बीत रहा है वैसे वैसे उसके अंदर पॉल्यूशन का लेवल बढ़ता जा रहा है। इसका एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आप सिगरेट पीते हैं, एक व्यक्ति जो है सिगरेट पी रहा है, पी रहा है, पी रहा है, सालों साल पी रहा है, एक दिन पी रहा है, दूसरे दिन पी रहा है, सालों साल पी रहा है, तो उसी की बॉडी के अंदर क्या हो रहा है? पॉल्यूटेंट्स ग्रैब होते जा रहे हैं, उसी की पॉल्यूटेंट्स जो है एंटर करते जा रहे हैं। एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर अगर शरीर में बढ़ता हुआ पॉल्यूटेंट को हम डिस्कस करें तो बोलेंगे बायो एक्यूमुलेशन हो रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ना क्या करते हैं, पथरी वाला खाना खाते हैं। पथरी वाला खाना मतलब आप क्या जो खाना खाते हैं ढंग से धोते वोते नहीं है, तो क्या होगा कि आपके शरीर में पथरी यानी कि छोटे छोटे जो पत्थर हैं वो इकट्ठा होते रहते हैं, कंकड़ जो है इकट्ठा होते रहते हैं, फिर आपको दिक्कत होती है। तो एक दिन में ऐसा नहीं होता कि आपने एक दिन में खाना खाया ऐसा और ऐसी कोई प्रॉब्लम हो गई, नहीं, धीरे धीरे एक्यूमुलेशन होना, यानी एक ऑर्गेनिज्म के अंदर ही एक पॉल्यूटेंट बढ़ता जा रहा है with the passage of time, तो बोलो बायो एक्यूमुलेशन होना। और जब मैं बोलता हूं बायो मैग्निफिकेशन, बायो मैग्नीफाई, मैग्नीफाई, मैग्नीफाई मतलब बढ़ जाना। तो ये भी ग्रेजुअल फिनोमिना है, बट ये कहां होता है? ये होता है जब कॉन्सेंट्रेशन ट्रॉफिक लेवल्स में बढ़ता चले जाए पैसेज ऑफ टाइम, यानी कि फूड चेन के माध्यम से दूसरे जानवरों में चले जाए। एक ही जानवर के अंदर बढ़े तो बायो एक्यूमुलेट, दूसरे जानवरों के अंदर क्योंकि एक जानवर दूसरे को खाता है इस प्रोसीजर की वजह से चले जाए दूसरे में तो बायो मैग्निफिकेशन। मैं एग्जांपल से समझाता हूं, बहुत अच्छे से क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। मान लीजिए यहां पे एक फैक्ट्री है, ये फैक्ट्री जो है इसका डिस्चार्ज जो है, वेस्ट डिस्चार्ज इसने अपना कहां पे कर दिया, पानी के अंदर। ये नदी है, इस नदी के अंदर इसने डिस्चार्ज कर दिया। अच्छा, इसने डिस्चार्ज क्या किया, mercury. Mercury is a potential biomagnifier. मतलब क्या हुआ इसका, मरकुरी जो है बहुत ही बेहतरीन सब्सटेंस है जो बायो एक्यूमुलेट और बायो मैग्नीफाई हो सकता है, यानी कि इसके अंदर पोटेंशियल है हंड्रेड परसेंट। ये कैंसर कॉजिंग है, ये मेटल है, हैवी मेटल है, ये कर सकता है। तो मरकुरी इन्होंने रिलीज कर दिया पानी के अंदर। अब हुआ ये कि आप जानते हो पानी एक इनपुट है, पानी एक रिसोर्स है, किसके लिए, एल्गी के लिए जो अपना खाना बना रहे हैं। अब इस एल्गी के अंदर ये पानी एज अ इनपुट आया, इसके शरीर में पहुंचा। सिर्फ शरीर में पानी नहीं पहुंचा, शरीर में मरकुरी जिसका पोटेंशियल था क्या बायो एक्यूमुलेट होने का, वो भी पहुंचा। अब इसी एल्गी के शरीर में over the time period mercury बढ़ता चले जाए तो बोलो बायो एक्यूमुलेशन, बट ऐसा जनरली नहीं है। होगा क्या, एल्गी ईटिंग इंसेक्ट्स इसको खाएंगे, इंसेक्ट ईटिंग इंसेक्ट्स इसे खाएंगे, और फूड चेन के माध्यम से आपको पता चलेगा कि ह्यूमन के शरीर में मरकुरी पाया गया। अब सवाल ये है मेरा आपसे, खाया किसने? खाया ह्यूमंस ने मछली को, और ह्यूमन के शरीर में मरकुरी आ गया, जबकि मरकुरी तो दूर दूर तक कहीं था ही नहीं, मरकुरी तो रिलीज करा था दूर कहीं नदी में, किसने, एक फैक्ट्री ने। बट ये यहां से यहां कैसे आया? बिकॉज ऑफ बायोमैग्निफिकेशन, क्योंकि फूड चेन, फूड जो ये पूरा वेब और ये जो ट्रॉफिक लेवल के थ्रू एनर्जी फ्लो होती है, इसके माध्यम से आगे पहुंचा है ये पूरा सिस्टम। सो फूड चेन के थ्रू पहुंचे, बायोमैग्निफिकेशन अलग अलग ट्रॉफिक लेवल्स में आगे बढ़ता जाए तो बायोमैग्निफिकेशन। बायो एक्यूमुलेशन का मतलब एक ही ऑर्गेनिज्म में ये बढ़ता चले जाए, यानी कि अगर मैं बोलूं कि एक ही ऑर्गेनिज्म में ये बढ़ता चले जाए तो इसको हम, यानी कि अगर मैं यही बोलता चले जाऊं एक ही ऑर्गेनिज्म में ये बढ़ता चले जाए तो फिर हम क्या बोलेंगे, दिस इज बायो एक्यूमुलेशन।
अब यहाँ पे एक चीज समझे, in order for biomagnification to occur, यानी कि बायोमैग्निफाई हर चीज तो नहीं हो सकती। बायोमैग्निफिकेशन होने के लिए कुछ कंडीशंस को पूरा करना पड़ेगा। सबसे पहला, वो जो सब्सटेंस हो वो लॉन्ग लिव्ड हो, यानी कि शॉर्ट लिव्ड ना हो, छोटे समय के लिए ना हो। जैसे मान लीजिए कोई ऐसी चीज है जो आपके बॉडी में गई और विद इन ट्वेल्व आवर्स के अंदर मर जाए, तो फिर वो आगे फूड चेन में नहीं जा पाएगा। मेरे कहने का मतलब है, मान लीजिए मरकुरी का टाइम पीरियड है, किसी के शरीर में आएगा और बारह घंटे के लिए असर दिखाएगा और उसके बाद खत्म हो जाएगा, निकल जाएगा। तो फिर क्या होगा, मान लो बारह घंटे तक अगर किसी इंसेक्ट ने उस एल्गे को या नहीं खाया तो फिर क्या होगा, एल्गे से इंसेक्ट तक वो आगे ट्रांसफर हो ही नहीं पाएगा। यानी कि बायोमैग्निफाई होने के लिए उसको सालों साल लंबा बायो परसिस्टेंस बहुत होना चाहिए उसका, जितना लंबा समय उतना ज्यादा बायोमैग्निफाई। दूसरा क्या है, it should be stable and mobile. Stable कहां होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि शरीर में आए ना। भाई देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके शरीर में ट्रांसफर होए ना, मोबाइल ही नहीं है इतना तो कोई फायदा नहीं है, और शरीर में अगर रुके ही ना तो स्टेबल नहीं है। यानी कि वो स्टेबल भी होना चाहिए और मोबाइल भी होना चाहिए। जैसे मरकुरी जो है वो क्या है, स्टेबल भी और मोबाइल भी है। कैसे स्टेबल है, जब वो वाटर के अंदर आया, वाटर से जब एल्गे के अंदर आया तो मोबाइल है, तभी वो ट्रांसफर हुआ, बट एल्गे के शरीर से वो बाहर नहीं निकल रहा है, यहां पे आके वो स्टेबलाइज हो जाता है। फिर इस एल्गे को जब कोई खाएगा तो वो मोबाइल है, बट जिस मोबाइल होने के बाद वो उसके शरीर में स्टेबलाइज हो जाता है। तो इसका मतलब क्या होता है, मोबाइल एंड स्टेबल दोनों चाहिए वो। अच्छा, एक यहां पे बोला जा रहा है it should be soluble in fats, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका मैं पीछे आपको एक कहानी बताता हूं। संजय दत्त, आपने उनके बारे में सुना होगा, और संजय दत्त ने अभी मूवी बनाई थी ये रणबीर कपूर ने, है ना, संजय दत्त के पूरे उस पे। तो अगर आप लोगों ने वो मूवी देखी है तो उसमें आपने देखा होगा एक ना सीन है कि भाई कितने ड्रग्स लिए हैं संजय दत्त ने, तो संजय दत्त सब पैसे करके ट्रिक कर, टिक कर देता है कि भाई मैंने सारे ड्रग्स ले रखे हैं। अभी मैं एक रीसेंट संजय दत्त का इंटरव्यू सुन रहा था, और उस रीसेंट इंटरव्यू के अंदर संजय दत्त क्या बोलते हैं, वो कहते हैं कि आप मानोगे नहीं, आज तक मुझे ऐसा लगता है कि ना नशे हो रहे हैं मुझे। तो डॉक्टर से जब मैंने पूछा, मैं गया डॉक्टर से कंसल्ट किया कि यार मेरे को ना सर झूम रहा है, मैं घूम जाता हूँ कभी, मेरे को ऐसा लगता है मैं नशे कर रहा हूँ, जबकि मैं कर नहीं रहा हूँ, मैं ड्रग्स नहीं ले रहा हूँ, बहुत टाइम हो गया, मैंने सब छोड़ दिया है, बट अभी भी ऐसा हो जाता है कई बार मैं घूम जाता हूँ। तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि एक्चुअल में प्रॉब्लम ये है कि जब आपने वो ड्रग्स लिए थे तो वो ड्रग्स जो हैं आपके फैट में स्टोर हो गए थे। आप जानते हो फैट कैसे स्टोर होता है, जब भी हम कोई चीज़ खाते हैं तो हमारी बॉडी का एक फंक्शन है कि उस खाने को स्टोर करता चले, ताकि कभी इमरजेंसी हो हम खाना ना पहुंचा पाए तो वो फैट के थ्रू यूज कर सकता है, एनर्जी इसको ले सकता है। तो फैट में स्टोर हो गए। तो उन्होंने कहा कि आपके फैट में वो ड्रग्स और वो जो पर्टिकुलर केमिकल्स थे वो स्टोर्ड हो गए। फिर क्या हुआ, जब वो फैट सेल्स पुराने हुए और वो यूज हुए तो फिर वो बर्स्ट हुए और उस बर्स्ट में से केमिकल कंपाउंड्स भी निकल रहे थे। तो ये आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ ड्रग्स थे। मेरे कहने का मतलब क्या है, कि केमिकल जो है वो फैट में स्टोर हो जाता है। अगर वो फैट में स्टोर होता है तो वो लॉन्ग टर्म तक स्टोर रहता है। अगर वो सोल्यूबल इन वाटर हो गया यानी पानी में घुल गया तो फिर वो यूरिनेशन के थ्रू निकल जाएगा। तो कौन सी चीज आगे बायोमैग्निफाई कर पाएगी, जो टॉयलेट के थ्रू निकल जाएगी या जो सेल में पनप के रह जाएगी? सेल में जो पनप के रह जाएगी, यानी कि फैट सेल्स में स्टोर हो गई है लंबे समय तक, तो वो आगे ट्रांसफर हो पाएगी रादर देन जो यूरिनेशन के थ्रू एक्सक्रीटर के थ्रू निकल जाएगी। तो अगर आपको यूपीएससी बोल दे सोल्यूबल इन वाटर तो गलत, सोल्यूबल इन फैट्स। और बायोलॉजिकली एक्टिव होनी चाहिए, यानी कि ऑब्वियस सी बात है कि अगर वो डॉर्फ स्टेज में है या वो डॉर्मेंट स्टेज में है तो कोई फायदा नहीं है। यानी कि अगर मेरे शरीर में कोई वायरस, कोई बैक्टीरिया चला भी गया और वो बिल्कुल इनएक्टिव है तो मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, बट जिस दिन वो एक्टिव हो जाएगा तब मुझे प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगी। तो बायोमैग्निफिकेशन हमेशा देखिए नीचे से बढ़ता जा रहा है और बायोमैग्निफिकेशन जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल्स में बढ़ता जाएगा वैसे वैसे प्रॉब्लम्स और पॉल्यूटेंट्स जो हैं वो जानवरों को पहुंचते चले जाएंगे। और इसमें सबसे ज्यादा खतरा किसे होता है? सबसे ज्यादा खतरा होता है टॉप लेवल कार्निवोर्स को, क्योंकि टॉप लेवल कार्निवोर्स जो होते हैं वो जनरली हमेशा फ्लैश ईटिंग होते हैं और पूरा का पूरा मांस खाते हैं और मांस के साथ आता है डायरेक्टली उनके शरीर में पॉल्यूटेंट्स। तो याद रखना जितने भी टॉप लेवल कार्निवोर्स होते हैं वो सबसे ज्यादा इससे पीड़ित माने जाते हैं। चलिए अब टेस्ट योर लर्निंग का टाइम पीरियड है, जो भी क्वेश्चंस हैं आप उससे बताइए क्या आप सीख पाए हैं, क्या आप समझ पाए हैं, क्या आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो पाए हैं क्या। Which one of the following is the correct sequence of a food chain? चलिए अब मुझे आप कमेंट में बताइए कि which of the following is the correct sequence of food chain. ये यूपीएससी का क्वेश्चन है, I want you guys to interact और आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी के आंसर्स मैं आपको बता रहा हूँ। बताइए डायटम्स होते हैं, क्रुस्टेशियंस होते हैं, हेरिंग्स होती हैं, तो ये मेरे को आंसर सर्च करके बताइए सबसे पहले कौन आएगा। याद रखिएगा मैं आपको 50-50 ऑप्शन बता देता हूं। हम एक चीज पढ़ चुके हैं, डायटोम्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, याद करिए डायटोम्स जो होते हैं वो हमेशा ऑटोट्रॉप्स में आते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स मैंने आपको पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था, तो ऑब्वियसली बात है बी एंड डी तो आंसर नहीं है, ए या सी बताओ मुझे आंसर क्या होगा जल्दी। चलिए तो यहाँ पे देखिए food chain starts with the producer and ends with top consumers. Phytoplanktons are the primary producers जैसा कि हम लोगों ने बात करी, और डायटोम्स, और फिर उसके बाद crustaceans form a large group of including crabs, lobsters, shrimp, krill and herrings are fish and they eat crustaceans. So एक बात तो पक्की हो गई कि आपका आंसर क्या होना चाहिए, डायटोम्स, डायटोम्स के बाद क्रुस्टेनियंस एंड हेरिंग्स, क्योंकि हेरिंग्स जो होते हैं वो क्रुस्टेनियंस को खाते हैं। चलिए consider the following kind of organism. Copepods, copepods अभी हम लोगों ने पढ़ा था, ये हेटेरोट्रॉप्स होते हैं मरीन इकोसिस्टम में। चलो ठीक है, साइनोबैक्टीरिया हमें पता है ये ऑटोट्रॉप होता है। डायटम्स अभी हम लोगों ने पढ़ा फाइटोप्लैंक्टन है और फाइटोप्लैंक्टन ऑटोट्रॉप्स की कैटेगरी में आते हैं। आ, ये नहीं पता हमें फोरामिनिफेरा कि ये क्या है, तो अगर मेरे को ये नहीं पता फोरामिनिफेरा क्या है, सो मेरे को वन टू थ्री तो पता है, तो मुझे एक चीज पता है वन तो आंसर नहीं है। क्यों? वन क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स पूछा गया है, तो वन आंसर नहीं है, तो ये और ये तो वैसे गलत गड़बड़ हो गई। और मुझे पता है टू और थ्री आंसर हंड्रेड परसेंट है और दोनों जगह टू और थ्री है नहीं, तो answer is B two. Consider the following regarding ecological pyramids. Saprophytes are not given any place in ecological pyramid. ये बताओ क्या सैप्रोफाइट्स को कोई जगह नहीं दी गई है? नहीं दी गई है, बिल्कुल सही बात है, तो ये नहीं दी गई है जगह, बट यहाँ पे पूछा इनकरेक्ट, तो ये तो सही है। It doesn't consider the same species belonging to two और मोर ट्रॉफिक लेवल्स, ये भी बिल्कुल सही बात है, ये इसका लूप होल था, याद करिए। Both food chain and food web is well represented, गलत। सेकंड स्टेटमेंट गलत है, फूड चेन ही रिप्रेजेंट होता है, फूड वेब रिप्रेजेंट नहीं होता, और इसमें इनकरेक्ट ही पूछा है, तो answer is two only. Consider the following statements regarding ecological pyramid. Pyramid of number and biomass can be both upright and inverted. सही है, pyramid of numbers और biomass दोनों upright और pyramid, uh, upright और inverted हो सकता है। Pyramid of energy is always upright, ये भी बात बिल्कुल सही है, pyramid of energy is always upright both. Which of the following is correct about primary productivity? चलिए कंसेप्ट है, एक बार स्टेटमेंट पढ़ लो। नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी एनपीपी क्या है और जीपीपी क्या है, मैं आपको बता देता हूं। और primary productivity of the ocean is more than the land. So answer इसका क्या है, मैं आपको पहले आंसर बता देता हूं। Which of the following is incorrect, both are incorrect. अब पहले हम कंसेप्ट समझते हैं। ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होता है? GPP is the rate of production of organic matter during photosynthesis. आसान भाषा में समझ लो, फोटोसिंथेसिस करने के बाद जितना टोटल प्लांट्स फूड जनरेट कर पाते हैं, प्रोडक्टिविटी जनरेट कर पाते हैं, जिस रेट पे कर पाते हैं उसे हम जीपीपी कहते हैं, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ग्रॉस का मतलब होता है जो एक्चुअल में विदाउट एनी सब्ट्रैक्शन है, यानी जैसे मैं कहता हूं तुम्हारी ग्रॉस इनकम क्या है, ग्रॉस इनकम मतलब total without any income tax, कुछ भी ग्रॉस मेरे को बताओ, तो ग्रॉस में कुछ भी माइनस नहीं हुआ होता, और ग्रॉस से नेट में जाना होता है तो कुछ माइनस करना पड़ता है। तो यहां पे क्या बोला जा रहा है, कंसेप्ट इज सेइंग कि gross primary productivity, primary productivity का मतलब ऑब्वियसली ये कहां की बात हो रही है, ऑटोट्रॉप्स के लेवल की। तो प्लांट्स के लेवल पे फोटोसिंथेसिस का इस्तेमाल करके कितनी प्रोडक्टिविटी बनती है उसे हम जीपीपी कहते हैं। अब होता यह है कि प्लांट्स जो हैं बहुत सारी एनर्जी को, बहुत सारे टोटल फूड में से बहुत सारी चीज को रेस्पिरेशन के प्रोसेस में इस्तेमाल कर लेते हैं, तो बची हुई ही आगे ट्रांसफर हो पाती है। सो, एक कंसेप्ट होता है एनपीपी। एनपीपी मतलब होता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, यानी कि जो एक्चुअल में टोटल बची है। सो, जीपीपी में से जब रेस्पिरेशन माइनस कर देते हो तो एनपीपी बच के निकल के आता है। So what is gross primary productivity? Gross primary productivity जो टोटल प्लांट से बनाई, रेस्पिरेशन इस्तेमाल करने के बाद जो बची वो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। और टोटल ओशन जो है वो सेवेंटी परसेंट ओशन अगर आप देखो वर्ल्ड का हिस्से में ओशंस हैं, बट स्टिल ओशन की जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है वो कम है किससे? टेरेस्ट्रियल से। क्यों टेरेस्ट्रियल से कम है? इसलिए कम है क्योंकि प्राइमरी प्रोडक्टिविटी डिपेंड करती है फोटोसिंथेसिस पे, और फोटोसिंथेसिस डिपेंड करता है सनलाइट पे, और पानी के अंदर जो सनलाइट है वो 200 मीटर तक जनरली जा पाती है या मैक्सिमम 700 मीटर तक जा पाती है, आगे हम पढ़ेंगे, यानी कि बहुत ज्यादा डीप तक नहीं जा पाती है। तो सनलाइट की अवेलेबिलिटी बिल्कुल डीप में नहीं हो पाती है, इस वजह से प्राइमरी प्रोडक्टिविटी थोड़ी सी खराब होती है। सो ऐसा नहीं है कि ज्यादा हो, तो दोनों ऑप्शन गलत थे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, एक एक्वेटिक सिस्टम में एनर्जी फ्लो ज्यादा करती है ग्रेजिंग से then the detritus food chain. बताओ भाई, यस, कहां से ज्यादा करती है? ग्रेजिंग से ज्यादा करती है एक्वेटिक इकोसिस्टम के अंदर, जबकि टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में डेट्रियस ज्यादा है। Pyramid of energy in a forest ecosystem is upright. Pyramid of energy कहीं पे भी हो वो तो हमेशा ही अपराइट रहेगा। Pyramid of numbers in a parasitic food chain is inverted. हाँ बिल्कुल सही बात है। Which of the following is correct? All. Why does phytoplankton support large standing crop of zooplankton? Generally shows an inverted biomass. मैंने आपको बताया था फाइटोप्लैंक्टन जो है वो नंबर्स में ज्यादा हैं, बट स्टिल एक इन्वर्टेड पिरामिड बनाते हैं बायोमास का। वो इसलिए बनाते हैं क्योंकि जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं वो रिलेटिवली शॉर्ट लिव्ड होते हैं इन कंपेयर टू जूप्लैंक्टन्स। बिल्कुल सही है। Productivity of zooplankton is greater than phytoplankton, गलत। प्रोडक्टिविटी तो ज्यादा होती है, यानी नंबर्स में तो ज्यादा होते हैं, बट मर जल्दी जाते हैं। सो इसमें पूछा है करेक्ट ऑप्शन 1। ठीक है, आप ये एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिएगा। With regard to energy flow in ecosystem, consider energy flows through trophic levels from producer to subsequent trophic level is bidirectional, गलत, it is always unidirectional. यानी कि पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है। अब आप बोलोगे आपने बताया था पिचर प्लांट वाला, अरे भाई मैंने तो आपको जो पिचर प्लांट वाला है वो लूप होल में बताया था, ये कंसेप्ट तो एक लूप होल है जिसके बारे में बात ही नहीं करी गई है। बट अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में तो आप यूनिडायरेक्शनल ही बोल के आओगे, because pyramid of energy is always and always upright. Energy decreases 10% as it moves from one trophic level to another, बिल्कुल सही है क्या स्टेटमेंट? बताओ बताओ। नहीं, देखो एनर्जी डिक्रीजेस 90%, एनर्जी ट्रांसफर होती है 10%, डिक्रीज होती है 90%। देखो यहाँ पे सिर्फ घुमा दिया इन्होंने, तो दोनों स्टेटमेंट जो है वो गलत हैं। Which of the following is correct? None is correct. Biomass at any given trophic level is produced from a much larger biomass ingested from the lower trophic levels, बिल्कुल सही है। बायोमास कैसे बनता है किसी भी ट्रॉफिक लेवल का, उससे नीचे के बायोमास जो है उसको इंजेस्ट करके खा के, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Top level carnivores tend to be the organisms most affected by toxic compounds. Biomagnification सबसे ज्यादा कहां होता है? सेकंड लेवल पे। तो बोथ द स्टेटमेंट्स आर, अच्छा, which of the following is incorrect पूछा है, नन इज इनकरेक्ट। ठीक है, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है क्योंकि दोनों स्टेटमेंट ठीक है। Which one of the following is the best description of the term standing crop? Standing crop क्या है? It is the mass of living material at a particular time in each trophic level. मैं आपको पढ़ा चुका हूं।
How does the knowledge of ecological pyramid help us in conservation of an ecosystem? Ecological pyramid से हमें कैसे मदद मिलती है, मेरे को बताओ। इकोलॉजिकल पिरामिड से हमें एक चीज समझ में आती है, सबसे टॉप लेवल पे जो है वो सबसे ज्यादा इफेक्टेड है, उनको सबसे ज्यादा पहले बचाना चाहिए। और याद रखना, जब हम बायोडाइवर्सिटी पढ़ेंगे, इकोलॉजिकल पिरामिड में और फूड चेन में सबसे ऊपर आते हैं उनको हम एक नाम से पुकारते हैं, की स्टोन स्पीशीज। तो yes, it helps us recognising in keystone species. बाकी मैं डिटेल में बायोडाइवर्सिटी में कराऊंगा। It helps us to recognise an invasive species. क्या इन्वेजिव स्पीशीज के बारे में इकोलॉजिकल पिरामिड हमें कुछ बताता है? जी नहीं, टू इज रॉन्ग। टू के बारे में तो गलत ही हो गया, तो ये तो गलत ही हो गया, और हमें पता है वन ठीक है, तो आंसर या तो ए है या डी है। It helps us to identify bio accumulation and bio magnification. बिल्कुल हाँ, हमें ये समझाने में बहुत मदद करता है कैसे फूड चेन आगे के रास्ते बढ़ती है, कैसे ट्रॉफिक लेवल्स में बायो मैग्निफिकेशन होता है। तो आंसर इज डी। बायोमैग्निफिकेशन से रिलेटेड सवाल है, biomagnification occurs with biodegradable chemicals. बताओ, गलत। नॉन बायोडिग्रेडेबल, जो डिग्रेड नहीं हो सकते उसी का बायोमैग्निफिकेशन होगा, जो डिग्रेड हो जाएंगे वो तो बायोमैग्निफाई होंगे नहीं। DDT is a potent biomagnificant. Yes, DDT आप देखेंगे, इसके बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे जब पोल्यूशन पढ़ेंगे, बट हाँ अभी के लिए इतना समझ लो, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में काफी इस्तेमाल होता है, एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में काफी इस्तेमाल होता है, और डीडीटी जो है वो एक पोटेंट यानी पोटेंशियल रखता है, हाँ रखता है, but it and it can be metabolise metabolised by a living organism. नहीं, अगर वो मेटाबोलाइज हो जाएगा तो फिर वो आगे ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। सो ये भी गलत है, ये भी गलत है। आंसर पूछा है करेक्ट, नन। मेरी बात ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट तो ठीक है इतनी, क्या डीडीटी बायोमैग्निफिसेंट है? हाँ सही है, ये बात सही है यहां तक, बट अगर वो मेटाबोलाइज हो ही जाएगा, यानी कि उसका इस्तेमाल कर ही लिया और मेटाबोलाइज हो गया, वो हिस्सों में टूट गया, तो फिर वो आगे कैसे जाएगा? नॉन मेटाबोलाइज हो पाएगा, तब जाके वो आगे ट्रांसफर हो पाएगा। Which of the following observe bioaccumulation? कौन कौन सी चीजें बायो एक्यूमुलेट हो सकती हैं? डीडीटी हो सकती है, मर्क्यूरी हो सकती है, radioactive substances, all of the above. Radioactive substances कैसे हो सकते हैं याद करो, आज आप देखो जापान में जब हिरोशिमा नागासाकी बॉम्ब फेंका था जापान ने, तो आप एक चीज देखोगे कि उनके आगे आने वाली जनरेशन तक में डीएनए म्यूटेशंस हैं, यानी कि कहीं ना कहीं जो रेडियो एक्टिविटी होती है, रेडियो वेव्स होती हैं या रेडियो सब्सटेंसेस होते हैं, ये सारी चीजें हार्म कर सकती हैं। For a chemical pollutant to undergo biomagnification, कोई भी केमिकल को बायोमैग्निफाई होना है तो क्या है? शॉर्ट लिव्ड गलत, it must be long lived. Soluble in water, no, it must be soluble in fats. Mobile होना चाहिए, बायोलॉजिकली एक्टिव होना चाहिए। Answer is three and four only. So thank you दोस्तों, अगर आपको कोई भी डाउट्स आ रहे हैं तो please reach out to me. अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी कंसेप्ट समझने में भी प्रॉब्लम होती है तो एक वॉइस मैसेज छोड़ दीजिए, और आपके पास डिस्क्रिप्शन में भी डिटेल्स दे रखी है, वहां पे भी जाकर के आप देख सकते हैं। And I will see you again with the next video very soon. Thank you so much.